Okay guys, so welcome back. सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के इस फर्स्ट डे में, जहाँ पे हम कुछ चीज़ें सीखने वाले हैं। हम आज क्या-क्या सीखेंगे एक बार मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। सो, पहला हम सीखेंगे why to choose online coaching, online coaching को क्यों चूज करना चाहिए। नंबर टू हम सीखेंगे ईटीआर क्रिएट करना, how to create your ETR. जैसे ही हम बोलते हैं कि हम एक कोच है, हम एक ट्रेनर है, तो लोग क्यों माने कि आप एक कोच हो। सो, उसके लिए आपको ईटीआर यानी अथॉरिटी क्रिएट करनी होती है। वो कैसे क्रिएट करेंगे वो मैं आपको आज सिखाऊँगा। नंबर थ्री हम सीखेंगे कि आपका कोर्स का स्ट्रक्चर, पहली तो कोर्स का सब्जेक्ट, किस सब्जेक्ट के ऊपर, किस विषय के ऊपर आप कोर्स करेंगे, तो इसके लिए मैं हर एक इंसान के साथ स्पेशल स्पेशल बात करूँगा। लेकिन जब मैं बात कर रहा हूँ तो बाकी के लोग कुछ एक्टिविटी करेंगे, वो मैं बोलूंगा आपको क्या करना है। नंबर फोर, प्राइस डिसाइड करेंगे आपके कोर्स का कि क्या प्राइस होना चाहिए स्टार्टिंग में। Number five, launching process decide करेंगे। तो ये सारी चीजें अगले दो से ढाई घंटे में हम करने वाले हैं। So be there hundred percent and ask your questions whatever. ये जो है ना, ये वन वे क्लास नहीं है, ये कोई टाइम पास वाला क्लास नहीं, प्रैक्टिकल क्लास है। So whatever questions you have please ask, and I request everybody to be there three days hundred percent. If you want to launch your course in three days, be there hundred percent. अगर आप आधो, आधे अधूरे रहोगे तो रिजल्ट भी आधे अधूरे आएँगे आपको, सिंपल सी बात है, ठीक है। So let's begin with the sheet. आपके पास ये है, सबने किया है, तो ये वाला ओपन करना है आपको। देखिए ये वाला, ये जो दिया है मैंने आपको, हाँ, इसको ओपन करना है। सो पेन पेपर है आपके पास। सो, इसमें थ्री सर्कल दिए हैं आपको सबसे पहले यहाँ पे, ओके, थ्री सर्कल्स है। ये थ्री सर्कल का मीनिंग है इकिगाई। इकिगाई सुना होगा आप सभी ने, ओके। सो इस सर्कल में क्या लिखना है वो हम बाद में बात करेंगे। सबसे पहले क्वेश्चंस पे आते हैं, जो भी क्वेश्चंस है, है ना, वन बाय वन। तो सब, सबसे पहले जो क्वेश्चन है आपका वो है choosing your ultimate topic for inner best element, यानी कौन सा टॉपिक आप चूज करें आपके कोर्स के लिए, ओके। सो उस पे हम बात करेंगे सबसे पहले। सो कौन सा टॉपिक चूज करें। सो टॉपिक कहाँ से आता है ये समझ लो। टॉपिक आता है आपके पैशन से, आपके पर्पस से, नेचुरल टैलेंट जो है वहां से आता है, एक्सपीरियंस होगा आपका किसी चीज में। जैसे कि मैंने विश्वास सर से बात किया, वो इंजीनियर है लेकिन उनका नेचुरोपैथी में इंटरेस्ट है, राइट। सो नॉलेज है, इंटरेस्ट है, कोई मैसेज देना चाहते हो आप दुनिया को, या कोई लर्निंग है आपकी। जैसे कि मेरा, मैं जो काम कर रहा हूँ आज, ये कहाँ से आया हुआ है? मेरे लर्निंग से आया ये।
है ना, कि मैंने कुछ तो सीखा एंड then I started, जो सीखा उसको सिखाना शुरू किया, राइट। सो यहाँ से ये आएगा। तो आपको क्या करना है, सिंपल जो क्वेश्चन है उसको मैं पढ़ूँगा और उसके आंसर्स आपको भी पढ़ना है और उसके आंसर्स आपको लिखने हैं, जिसको नहीं समझा मुझे पूछना है, ठीक है। सो पहला जो क्वेश्चन है आपका वो है what do you love to do, what brings you joy, what are your personal interest. So आपको यहाँ पे ये लिखना है कि आपको क्या करना पसंद है, ज्यादातर आपको लिखना है ये। What brings you Joy, कौन सी ऐसी चीज है जो करते वक्त आपको मजा आता है या आप एंजॉय करते हो, ठीक है। What are your personal interest. अभी कुछ लोग ये भी लिख सकते हैं कि मुझे डांस करते वक्त मजा आता है, मुझे गाने गा, गाने वक्त, गाते वक्त मजा आता है, मुझे दोस्तों के साथ घूमने में मजा आता है। लिखो, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
Sir,
Yes
can I write answers in Marathi?
yes yes, you write in Marathi, Hindi, Urdu, Gujarati, कोई प्रॉब्लम नहीं। <laughs> आपके पास, हाँ हाँ, यस यस यस, आपके पास ही है वो, तो आपको आप जो चाहे भाषा में लिखो।
नहीं, आन्सर समजण्यासाठी आम्हाला सोपं
लास्ट बैच में आप आंसर लिखो, तब तक मैं कुछ एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ। लास्ट बैच में एक इंसान आया था, उनको उन्होंने लिखा था कि मुझे दोस्तों के साथ टाइम स्पेंड करने में और बाइक राइडिंग में बहुत इंटरेस्ट है। तो हमने उनको क्या बोला, बिजनेस आइडिया पता है आपको, कि आप जहाँ से बिलोंग करते हो, जैसे कि वो इंसान पुणे से है, मैंने उनको कहा कि आप एक ऐसा ग्रुप बनाओ बाइक राइडर्स का, और हर साल या साल में दो बार तीन बार आप ट्रिप निकालो, जैसे कि बाइक से गोवा जा रहे हो, बाइक से आप लद्दाख जा रहे हो, ऐसे, और चालीस पचास लोग जमा करके आप उनको चार्ज करो कि I will handle everything, मैं आपके साथ रहूंगा, सब कुछ मैं हैंडल करूंगा। सो, अगर लद्दाख के लिए आप कोई ट्रिप निकाल सकते हो तो आराम से आप पचास हजार साठ हजार चार्ज कर सकते हो एक इंसान को। अभी देखो, बाइक चलाना उसका पैशन है, और उसने और उसके जैसे पचास पैशनेट लोगों को जोड़ लिया और वहां से चालीस पचास लाख का धंधा निकाल लिया। सिंपल बात है। सो पैशन को कैसे जोड़ोगे आप बिजनेस के साथ, ठीक है। सो लिखो पहले तो ये कि आपको क्या पसंद है। जैसे मेरी पसंद बोलता हूँ मैं आपको, मुझे लोगों से बात करना बहुत पसंद है, कि नए नए लोगों से बात करो, उनको जानो, उनके लाइफ के बारे में जानो, उनके स्ट्रगल के बारे में जानो। This is what is my interest. So लिखो आप, लिखा आपने, हो गया कि मुझे सिर्फ थंब कर देना आपने कि हो गया, तो आगे बढ़ेंगे हम, ठीक है। यस ओके, जिनका हो गया वो अगले अगले क्वेश्चन पे जा सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what YouTube channel you see most of the time, whom do you follow in YouTube on Instagram, what magazines you generally read और प्रीफर टू रीड। आप कौन से यूट्यूब चैनल ज़्यादातर देखते हैं? गाड़ी के वीडियोस देखते हैं या स्पिरिचुअल वीडियो देखते हैं या कोई हॉस्पिटल रिलेटेड वीडियो देखते हैं या कोई मोटिवेशनल वीडियो देखते हैं? आप वो लिखो, कौन से वीडियोस देखते हो और किस इंसान को फॉलो करते हो।
है ना। यू फॉलो संदीप माहेश्वरी और यू फॉलो, फॉलो सदगुरु और यू फॉलो, uh, लाइक गौर गोपाल दास और you follow somebody else, okay. या फिटनेस में इंटरेस्ट है आपका, या आईटी में इंटरेस्ट है आपका, आप लिखो वो, ठीक है। ये ही यहाँ से ही आपका टॉपिक आने वाला है, जो टॉपिक आपको एकदम सही तरीके से हेल्प करेगा, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन है what would others ask you for advice on. देखिए हमारे इर्द गिर्द बहुत ऐसे लोग होते हैं जो हमें एडवाइस पूछते हैं बहुत सी बार कि अरे यार ये करना है कैसे करूँ। जैसे मेरे जो फ्रेंड्स हैं ज़्यादातर मुझे पूछते हैं कि गाड़ी कौन सी लूँ मैं, क्योंकि उनको पता है कि मेरा इंटरेस्ट बहुत है गाड़ियों में। अभी तक मैंने at the age of 35 तक मैंने 6 गाड़ी चेंज कर दी है, सो इंटरेस्ट है मेरा उसमें। सो इसके लिए सो आपके आसपास के जो लोग हैं वो आपको कैसे सवाल पूछते हैं, किस चीज़ पे एडवाइस पूछते हैं। How can you help and serve others in last 3 to 6 month for what your family and friends called you for. पिछले 3 से 6 महीने में ज़्यादातर कॉल आपको किस चीज़ के लिए आए, किस हेल्प के लिए आए, क्या हेल्प मांगी अपने फैमिली के, आपके फैमिली वालों ने या आपके फ्रेंड्स ने, वो लिखो वहाँ पे। स्वाति मैडम आपने प्रिंट निकाल ली है? स्वाति मैडम प्रिंट, प्रिंट निकाली है आपने? हम थर्ड क्वेश्चन पे है, ये देखिए ये वाला शीट ओपन करना है आपको, ठीक है। और सभी को मेरा एक रिक्वेस्ट है कि 5 मिनट पहले ज्वाइन करो, है ना, ताकि आप डिस्टर्ब ना हो, फिर आपको प-, पता नहीं चलेगा 5 मिनट बाद ज्वाइन, 15 मिनट लेट ज्वाइन करोगे तो कि क्या शुरू है। सो मेक श्योर कि आप 5 मिनट पहले ज्वाइन करो हर दिन। देखो 3 ही दिन देने हैं हमें, बहुत कोई 300 दिन नहीं देने हैं लाइफ के, ठीक है। हो गया? कुछ भी सवाल है तो पूछो और फिर आगे बढ़ना, ठीक है। नंबर 4 जो क्वेश्चन है आपका वो है what challenges have you overcome और would like to overcome in your life. ऐसे कौन से चैलेंजेस है जो आप, आपने ओवरकम किए हैं या फिर आप ओवरकम करना चाहते हो, ठीक है, उसको आप लिखो। व्हाट इज और what was a mess in your life. ऐसी कौन सी बहुत ही ट्रेजेडी हुई है आपके लाइफ में कि जिसको आपने सॉल्व कर दिया। You can create mess into message. यानी मेरा बोलना यह है कि अगर जैसे कि मैं, मुझे प्रॉब्लम था कि मुझे फेसबुक एड्स करना, डिजिटल मार्केटिंग कुछ भी पता नहीं था, so I solve that problem for me और मैं अभी उसी प्रॉब्लम पे लोगों को भी हेल्प कर पा रहा हूँ। अगर आप बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल स्ट्रगल में है, अगर आपके पास बहुत बड़ा कर्जा था और आपने वो कर्जा कैसे तो भी निपटाया, इस-, इसका मतलब यह है कि आपको वो पता है कि कर्जे को कम कैसे करते हैं, राइट। आपकी हेल्थ बहुत ख़राब हो चुकी थी और आपने हेल्थ अच्छी किया, इसका मतलब है कि आपको पता है कि हेल्थ को खराब से अच्छा किया कैसे किया जाता है, तो उसको लिख सकते हो आप, ठीक है।
लिखते जाइए और जो भी सवाल है प्लीज आस्क। हम्म, यस। अच्छा, अगर बाय चांस किसी ने प्रिंट आउट नहीं निकाली है, कोई प्रॉब्लम नहीं, आप सिर्फ क्या करना, अपने बुक में सवाल लिखना, क्योंकि ये एक्टिविटी अगर आप नहीं करेंगे तो आपको राइट आंसर्स नहीं मिलेंगे, सिंपल है, ठीक है। उसके बाद है what is some God given inherent and natural talents in you, what is that your friend say it is easy for you not for us, you do it's it's naturally. ऐसा कौन सा गॉड गिवन चैलेंज है, या सॉरी कौन सा गॉड गिवन टैलेंट है आपके पास जो आपके फ्रेंड्स बोलते हैं कि यार तू बहुत ही जल्दी लोगों के साथ मिक्स हो जाता है, हमको तो आता ही नहीं, यार तू बहुत अच्छी कविताएँ कर लेता है, यार तू बहुत अच्छा बोल लेता है, और यार तेरे पास तो पब्लिक स्पीकिंग का टैलेंट है, यार तू तो हजार लोगों के सामने बोल सकता है, हमें तो आता ही नहीं, यार तेरे पास कोई भी प्रॉब्लम लेके आए तो तुरंत हमें आंसर दे देता है। सो, ऐसा क्या बोलते हैं आपके फ्रेंड्स और कौन सा ऐसा टैलेंट है आपको लगता है कि यार ये टैलेंट है मेरे पास। So write down that talent. यहाँ से आपका सब्जेक्ट आएगा, जो सब्जेक्ट आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेगा वाइल यू कोच पीपल. हाँ, और वो काम करते वक्त आपको ऐसा लगेगा नहीं कि आप काम कर रहे हो। आज मैं जब लोगों को सिखाता हूँ तो मुझे ऐसा नहीं लगता कि मैं काम कर रहा हूँ। इट्स अ लाइक ये है मेरे लिए, ये एंजॉयमेंट का जर्नी है, लाइक दिस। ओके, सो तीन दिन का प्रोग्राम करना, छः छः दिन के प्रोग्राम करता हूँ मैं ऑनलाइन। सो मज़ा आता है, क्यों? बिकॉज वो पैशन है, ठीक है। उसके बाद का क्वेश्चन है what are the unique and different life changing experience you ever have had, positive and negative both are the part of our lives. अभी देखो कि कौन से कौन से चैलेंजेस आए आपके लाइफ में, या कौन से कौन से ऐसे एक्सपीरियंस है कि जो आपने अनुभव किए, और पॉजिटिव हो सकते हैं, नेगेटिव भी हो सकते हैं, वो लिख सकते हो आप कि कौन से कौन से चैलेंजेस आए। जैसे कि मैं बताऊँ तो 2014 से लेकर 17 तक मेरी लाइफ बहुत बढ़िया थी, बहुत अच्छी थी। 17 से लेकर 19 तक बहुत स्ट्रगल हुआ, पैसे नहीं थे, बहुत कर्जा हो गया था, जो भी था वो सब चला गया था। बट अगेन 2020 से हमने वो सब कुछ टेक ओवर किया। So that was a learning phase for me. So आप लिख सकते हो कि कौन से ऐसे चैलेंजेस आए जिसको आपने ओवरकम किया है या फिर आपने एक्सपीरियंस किया। उसके बाद है number seven, what are you knowledgeable about, what are your skills, what are your learn skill by education और बाय वर्क एक्सपीरियंस। शायद आपने कुछ नया सीखा होगा, शायद आपके पास कोई नॉलेज है, शायद आपने एजुकेशन किसी पर्टिकुलर फील्ड का किया होगा, तो वो क्या है आपके पास, वो लिखो आप।
लिखते जाइए क्योंकि लिखने से आपको क्लैरिटी आएगी और ज़्यादा, ठीक है। आपको ये सारा एक्सरसाइज खत्म होते होते समझ जाएगा कि आप कौन से विषय पे कोर्स बना सकते हो, और वह विषय अगर आपको मिल गया तो शायद आप बहुत अच्छी तरीके से, आ, आगे बढ़ पाओगे, ठीक है। कोई क्वेश्चन है please raise your hand and please ask. Okay, it's a interactive class. Sharma madam, Sharma sir है कि मैडम है मुझे पता नहीं। राधा जी आप लिख रहे हो, आपको समझ रहा है, please ask. Okay, number eight है, what one message would you love to share with the world if God is standing in front of you and asking you what one message you want to give to the world? अगर भगवान आपके सामने खड़े हैं और आपसे पूछ रहे हैं कि क्या एक मैसेज देना चाहते हो इस दुनिया को, सो वो कौन सा मैसेज होगा जो आप शेयर करना चाहोगे? Write down that message. काय मैसेज द्याल तुम्ही दुनियेला, काय मैसेज द्याल तुम्ही जगाला? Okay, write down that message. Number nine है, who want to become, who you want to become in future, what do you want to learn more about. आप क्या बनना चाहते हो आने वाले टाइम में और आप क्या सीखना चाहते हो और ज्यादा। ये ऐसे क्वेश्चंस है जो हम कभी नहीं पूछते खुद से, यस और नो, है ना। अभी आप लिख रहे हो तो आपको समझ रहा होगा कि अरे ये तो मैंने कभी सोचा ही नहीं। So this is what is the clarity.
तर
हाँ यस सर,
कन्फ्युजन वाढायला लागलं.
हाँ यस ये बढ़ेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं, पण शेवटी तुम्हाला आन्सर मिळेल।
नाही का हा नाही काय होत आहे मी एक कॉम्प्युटर हार्डवेअर इंजिनियर आहे आणि मला जे कॉल्स वगैरे येतात फ्रेंड्सचे जे दुसरा तिसरा प्रश्न आहे ते मल्टीटास्क वरती मला कॉल्स येत असतात.
ओके, हम्म हम्म
कोणी कॉम्प्युटरसाठी कॉल करतं, कोणी गुडघे दुखतायत म्हणून करतं.
नहीं, रेशो बघा, रेशो, रेशो देखिए, ज्यादा रेशो किसका है। अभी मुझे भी बहुत सारे कुछ लोग यूट्यूब के लिए पूछते हैं, कुछ लोग इसके लिए पूछते हैं, लेकिन आप रेशो देखो किसका रेशो ज्यादा है।
करंट फील्ड माझा आता नॅचरोपॅथीचा आहे तर त्याच्याशीच जास्त मॅक्झिमम
हम्म, हाँ तो वो लिखो आप, राइट,
Thank you sir.
ठीक है। नेक्स्ट है number ten, are there any threads pattern between last nine questions, what topics are keep repeating. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से सुनो, दो बार सुनो। पिछले जो नौ सवालों के आंसर्स आपने लिखे हैं, देखो कि उसमें कौन सी चीज बार बार रिपीट हुई है।
ओके, उसका आंसर आपको दसवें क्वेश्चन में लिखना है। जैसे कि दस नौ बार अगर रिपीट हुआ है मोटिवेशन मोटिवेशन मोटिवेशन, नौ बार अगर रिपीट हुआ है कि मैं लोगों की हेल्प करना चाहता हूँ, हेल्प करना चाहता हूँ, हेल्प करना चाहता हूँ, नौ बार अगर रिपीट हुआ है कि मैं पैसा कमाना चाहता हूँ, पैसा कमा, तो वो है आपका कोर थिंग। ओके, सो उसको लिखो दसवें क्वेश्चन में। फिर से एक बार पढ़ता हूँ, are there any threads pattern between last nine questions, what topics are keep repeating. ऐसे कौन से टॉपिक है जो नौ क्वेश्चंस में बार बार रिपीट हुए, लिखो उसको। ठीक है। Now the next question is, look at all answers and format them as a list of possible topics you could talk about. अभी आपको एक, एक मिनट का टाइम दूंगा मैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सिंपल ध्यान से सुनिए। आपको पूरे नौ दस क्वेश्चन देखने हैं और वो जो टॉपिक बार बार रिपीट हुए उनके नाम लिखने हैं आपको कि कौन से ऐसे टॉपिक है जो बार बार रिपीट हुए और जिनके ऊपर मैं कोर्स बना सकता हूँ या इसकी शायद ज़रूरत है लोगों को या इस पर शायद कोर्स बना तो वो चल सकता है। लिखो वो सारे टॉपिक्स के नाम, ठीक है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह में, ठीक है। वो लिखना होगा कि मुझे बोलो। अभी हम एकदम इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ों पे आ रहे हैं धीरे धीरे, है ना, इसको समझो आप। अगर हो गया आपका लिखना तो उसके बाद है नंबर ट्वेल्व। वो उसका कहना यह है नंबर ट्वेल्व का कि what is the best topics resonate you on your first course, what one topic would you focus on this program. अभी ध्यान से सुनिएगा, शायद ऐसा हो सकता है कि आपको ऐसा लगे कि यार ये तीन टॉपिक है, इस तीनों पे मैं काम कर सकता हूँ, अरे मुझे तो ये भी अच्छा आता है, ये भी अच्छा आता है और ये भी अच्छा आता है। लेकिन इस प्रोग्राम में अगले तीन दिन तक आपको सिर्फ एक ही टॉपिक पे काम करना है। तो समझो आपके पास अभी चार टॉपिक आए हैं, ओके, कितने कितने टॉपिक आए जरा बताओ मुझे, किसके पास कितने आए? चार, ओके। आपके पास कितने आए मेहत्रे सर? दो आए। अनिकेत सर आपके पास कितने आए? सागर जी आपके पास, अच्छा दो आए, अच्छा दो आए, ओके। और चैतन्य, राधा मैडम, शर्मा जी, गौरी मैडम कितने आए? मीरा मैडम आपके पास कितने आए? दो आए, ठीक है। सो दो में से कोई एक जो आपको ज्यादा रिलेट कर रहा है अभी, आपको लगता है कि यार हाँ ये बेस्ट है, उसको लिख दो अभी के लिए, ठीक है। तो वो उस टॉपिक पे हम तीन दिन के लिए काम करना है हमें। देखो अभी समझ लो। अच्छा गौरी मैडम को एक ही आया है। राधा मैडम आपको कितने आए टॉपिक, कि आपने किया नहीं अभी तक, स्टार्ट नहीं किया? ठीक है ठीक है, कोई बात नहीं। सो आपको एक काम करना है, देखो आपका आवाज नहीं आ रहा मुझे, राधा जी अनम्यूट करो आप।
हाँ यस बोलो।
सर मैं खाना बना रही थी तो मैंने लिखे तो नहीं, पर आ सभी रहे हैं।
हाँ ठीक है, ओके ओके। अभी सुनो एक बात सबके लिए बोल रहा हूं मैं, अगर आप इस प्रोग्राम का कोई भी हिस्सा मिस करते हो, कोई भी हिस्सा, तो आपको सिंपल एक बात करना है। रात को इसका रिकॉर्डिंग अपलोड होगा, आपका प्रोग्राम जैसे खत्म होगा एक घंटे बाद इसका रिकॉर्डिंग आपको ग्रुप में मिलेगा, एक घंटे बाद। सो आपको क्या करना है, उस रिकॉर्डिंग को ओपन करना है और बैठ के लिखना है, सिंपल। तीन दिन अगर हंड्रेड परसेंट आप देना दे दोगे इसको, आपको रास्ता मिल जाएगा। मैं आपको श्योरिटी बोलता हूँ, गारंटीड रास्ता मिल जाएगा आपको, ठीक है। ओके, नाउ आगे बढ़ेंगे। आपको किसी भी एक टॉपिक के ऊपर अभी काम करना शुरू करना है, ठीक है। सो आज का, कल और परसों, ये तीन दिन के प्रोग्राम में बस एक ही टॉपिक को आपको फोकस करना है। फिर एक टॉपिक फोकस होने के बाद, हाँ बात करता हूं मैं आपसे, एक टॉपिक फोकस होने के बाद अगर आपको ऐसा लगे कि नहीं यार मैं इसमें भी कर सकता हूं, तो चार दिन के बाद आप उस पर भी काम करना शुरू कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं।
सर
लेकिन ये तीन दिन बस एक चीज ध्यान में रखना है आपको। यस विश्वास सर बोलिए।
अं, सर माझे चार टॉपिक आले.
हम्म
पण चारही टॉपिक जर पाहिलं मी तर reiki, pranic healing, meditation, fearless life, how to live fearless life, हे चारही टॉपिक ऍक्च्युली एकाच ह्याच्यात येतात.
हम्म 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 एकच आहेत, राईट, एक्झॅक्टली एकच आहेत. सो you R,
तर मग मी त्याला टोटल असं नॅचरोपॅथी म्हणू की ड्रगलेस लाईफस्टाईल म्हणू?
दुसरं काय बोलले तुम्ही?
अं, एक रेकी आहे, प्राणिक हिलिंग आहे, मेडिटेशन आणि लास्ट टॉपिक आहे fearless life, how to live fearless life.
हम्म हाँ, सो फियरलेस लाइफ के अंदर सारे टॉपिक आ जाते हैं आपके, ठीक है।
हा काय झालंय, अं, म्हणजे माझं जे चार वर्षाचा नॅचरोपॅथीचा एक्सपिरियन्स आहे त्याच्यामध्ये म- आहार, निद्रा, भय आणि मैथून हे चार आरोग्याचे स्तंभ आहेत.
हम्म राइट।
त्यातले आहाराबद्दल खूप सारे लोक सांगतात, निद्रेबद्दल पण खूप सारे सांगतात, मैथूनबद्दल पण खूप सारे सांगतात.
हम्म हम्म
फक्त भय म्हणजे जी भीती, ज्याच्यात कोरोनाला लोकांना खूप साऱ्यांना घाबरवूनच मारलं, भीती नावाचा जो एक टॉपिक आहे याच्यावर कुणीही बोलत नाही.
राइट। हम्म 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 सो आप क्या कर सकते हो, देखो अगर सभी के लिए ये आंसर है मेरा, if you have three four different different topics and जैसे अभी इनका है कि ये चारों टॉपिक एक ही बैनर के अंदर आ सकते हैं।
तो टॉपिक.
अगर ये इन्होंने ऐसा बोला कि learn to live a better life, एक आनंदी जीवन जगायला शिका, किंवा या फिर इन्होंने ऐसा बोला कि एक एक हैप्पी लाइफ, हैप्पी जिंदगी जीना सीखो या स्ट्रेस फ्री लाइफ जीना सीखो, तो इसके अंदर सारे टॉपिक्स आप कवर कर सकते हो। गेटिंग माय पॉइंट? सो ऐसा भी आप कर सकते हो। Okay, yes, any questions other people? Aniket ji, Sagar ji, Mhetre sir, काही प्रश्न असला तुम्हाला just raise your hand. Okay, if you have any question raise your hand. Okay, next, चलो आगे बढ़ेंगे। अभी ये हो गया इनर बेसिक, ठीक है। अभी एक लास्ट कुछ क्वेश्चंस है, उसके बाद हम स्टेप बाय स्टेप जाते हैं। नंबर टू है, इसमें लिखा है outer base element high demand.
अभी ये तो हो गया कि आपको इनर साइड से लग रहा है कि मैं ये करूँ, लेकिन बाहर मार्केट में डिमांड किसकी है ये तो देखना पड़ेगा ना हमें। डिमांड किसकी है मार्केट में? आप बोलोगे कि सर मुझे है ना बहुत अच्छा गाना गाना आता है, मैं बहुत सुर में गाना गाती हूँ, ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन वो गाना गाकर क्या आपको पैसे मिल सकते हैं क्या? क्या उसकी डिमांड है क्या? ये हमें देखना पड़ेगा। आप बोलते हो कि सर मैं बहुत अच्छा मेडिटेशन करती हूँ और बहुत अच्छा मेडिटेशन मैं सिखा भी सकती हूँ, लेकिन मेडिटेशन की कितनी डिमांड है बाहर, ये भी हमें देखना पड़ेगा, राइट? क्योंकि एक बात को समझिए कि हम जो भी चीज़ सिखाने वाले हैं लोगों को, वहाँ से हमारा अर्निंग होने वाला है, साथ ही साथ लोगों को हेल्प होने वाली है, उनके जीवन में भी बदलाव होने वाला है। लेकिन हमें ये देखना पड़ेगा कि क्या उनको ज़रूरत है इसकी। सो आउटर एलिमेंट पे बात करेंगे अभी। फर्स्ट मैं क्वेश्चन पढ़ रहा हूँ, वो ये है कि हाई डिमांड कौन से कौन से चीज़ों की है। नंबर वन है हेल्थ। लोग हेल्थ के बारे में बहुत अवेयर है, जैसे कि अभी विश्वास जी का जो टॉपिक है वो अगर हेल्थ के बारे में पोस्ट करेंगे तो चल सकता है। वेल्थ, पैसा, लोगों को क्या चाहिए? पैसा चाहिए, बहुत सारे लोग हैं, they are looking for money. Number three क्या है? सक्सेस, टेक्नोलॉजी, उसके बाद है beauty, happiness, relationship, sex, spirituality and personal growth और फॉर्म योर इंडस्ट्री. कि ये सारे जो टॉपिक है ये हाई हाई डिमांड में है आज। अगर हेल्थ पे कोर्स बनाओगे तो बहुत बिक सकता है, वेल्थ पे पैसा कमाने पे शेयर मार्केट वगैरह सिखाओगे तो बहुत चल सकता है, सक्सेस पे बनाओगे कि कैसे आप सक्सेसफुल बनोगे, कैसे बन सकते हो, वो चल सकता है। टेक्नोलॉजी पे बनाओगे, कोई एक्सेल सिखाएगा, कोई आईटी का कोई कोर्स सिखाएगा तो वो भी चल सकता है। ब्यूटी के ऊपर बनाते हो कोर्स तो भी चल सकता है, ब्यूटी के बहुत सारे कोर्सेस हैं, मेरे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं। हैप्पीनेस, जैसे कि अभी सर ने बोला, विश्वास सर ने, हैप्पीनेस के ऊपर कोर्स बनाओ, बहुत चल सकता है। रिलेशनशिप के ऊपर कोर्स बनाओ, राइट। स्पिरिचुअलिटी है, पर्सनल ग्रोथ है, right. Now who are you going to serve, your customer, target audience, everyone is no one, be specific. अभी हमें ये समझना है, जो आपने टॉपिक लिखा, एक एक टॉपिक लिखा ना आपने कोई तो भी, पहले ये सोचो ये टॉपिक मैं किसे सिखाऊँगा, ये सोचो। फिर वहाँ पे लिखना है आपको मेल या फीमेल, है ना, कौन होगा आपका कस्टमर, बिजनेस ओनर होगा आपका कस्टमर, हाउसवाइफ होगी आपके कस्टमर, या स्कूल गोइंग चिल्ड्रन हो गए, या कॉलेज गोइंग लोग होंगे, को कौन आपका कस्टमर हो सकता है, ये लिखो आप वहाँ पे। टेंटेटिव लिखो, गलत लिखा तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। जब आप मेरे साथ बैठेंगे वन टू वन में, तब मैं आपको क्लियर करके दूँगा कि आपका कस्टमर कौन हो सकता है, ठीक है। चौथे दिन आपका वन टू वन होगा मेरे साथ, सो मंडे के दिन कर सकते हो या मंगलवार के दिन भी कर सकते हो, जब भी आपको टाइम है। मैं आपको आपकी शीट लेके बैठना और आपको मैं बताऊँगा कि कौन सा कस्टमर हो सकता है आपका। लिखो अभी फिलहाल कि who are you going to serve, आप, आप किसको सिखाने वाले हो या सिखा सकते हो, ठीक है।
किसी को कोई इसमें अगर सवाल आता है तो पूछ लेना आगे जाने से पहले, ठीक है। हम्म, चलो नेक्स्ट है, हम्म, नेक्स्ट है how can your course help to a specific niche group और target market, how can you enhance their life, list top three benefits your audience will get from your coaching. आपको ये लिखना है कि आपने अगर जो विषय आपने सोचा है उस पर अगर कोर्स लॉन्च कर दिया है समझो, तो उससे लोगों को क्या फायदा होगा। तीन फायदे लिखो। जैसे अगर मेरा कोर्स है, मेरे साथ अगर कोई सीखता है तो मुझे पता है कि वो महीने के कम से कम चालीस पचास हजार साठ हजार लाख रुपए कमा सकता है, राइट। तो वो कैसे कमाएगा ये मैं उसको सिखा सकता हूँ। मुझे पता है कि अगर वो डिजिटल मार्केटिंग सीख ले तो वो जिंदगी में कोई भी बिजनेस अगर शुरू करेगा, कोई भी कोचिंग भी नहीं, कोई भी बिजनेस अगर शुरू करेगा तो उसमें उसको डिजिटल मार्केटिंग का फायदा होने वाला है, राइट। सो ये दूसरा बेनिफिट हो गया। तीसरा बेनिफिट, मेरे साथ रह के बहुत सारे लोगों का माइंडसेट जो है वो अपग्रेड होता है, उनको फियर जो है उनके अंदर का वो कम होता है। सो ये तीसरा बेनिफिट है। सो आप लिखो कि आपका कोर्स से क्या बेनिफिट हो सकते हैं और किस ग्रुप को हो सकते हैं। जैसे कि बिजनेस ओनर को ये बेनिफिट होगा, हो सकता है, या फिर हाउस वाइफ है तो उसको ये बेनिफिट हो सकता है, राइट। आप लिख सकते हो। ओके, ये हो गया। उसके बाद आपको लिखना है list three to five possible topics you would like to talk और ट्राई ऑन फॉर नाउ. ऐसे कौन से तीन से पांच टॉपिक है जिसके ऊपर आप बोल सकते हो या फिर आप ट्राई करना चाह सक-, चाहते हो, चाहते हो या ट्राई करना चाहोगे। ऐसे पांच टॉपिक के नाम लिखो यहाँ पे। उसके नीचे एक लाइन लिखी है, देखना वो भी पढ़ना। Don't worry if you are not sure how to turn your topic into a book लिखा है यहाँ पे, तो आपको कोर्स करना है। And further money making proposition for now. आपको अगर नहीं पता है तो कोई दिक्कत नहीं, वी विल टेल यू, लेकिन आपको अभी लिखना है बस, ठीक है। ये हो गया कि मुझे बोलना आप। हमारा पहला करीब करीब 45 मिनट्स इसमें जाने वाला है। एक बार ये 45 मिनट्स हो गए कि फिर हम लर्निंग के ऊपर बढ़ेंगे, ठीक है। और आपको होमवर्क रहेगा एवरी सिंगल डे। हाँ संजय जी, आपने लेट ज्वाइन किया है तो ध्यान रखिएगा कि आपको जो भी रिकॉर्डिंग दिया जाएगा आपको वो रिकॉर्डिंग जो है वो देखना है, है ना। रिकॉर्डिंग देखना है आपको संजय जी, ठीक है। चलो।
हो गया, ठीक है। अभी आगे का देखो, आगे के पेज पे जो है ना आपको टूल्स का लिस्ट दिया है कि बेसिक टूल्स, अगर आप ऑनलाइन कोर्स लॉन्च करना चाहते हो तो आपको बेसिक टूल्स क्या-क्या लगने वाले हैं। आपको एक माइक लगेगा, एक मोबाइल फ़ोन आपके पास है ही, एक ट्राइपॉड लगेगा, ठीक है, और आपको लैपटॉप होना चाहिए आपके पास, और रिंग लाइट बोला है लेकिन रिंग लाइट नहीं है, लाइट है तो भी ठीक है, ठीक है, कोई बात नहीं, ऐसा नहीं कि हंड्रेड परसेंट ये लगेगा ही आपको, लेकिन ये दो चार पाँच चीज़ें हैं जो आपके पास होनी चाहिए। ये अगर अमेजोन से ऑर्डर करोगे आप सो मैक्सिमम दो से ढाई हज़ार में ये सारी चीज़ें आ जाएंगी आपकी, ढाई से ढाई हज़ार तक, ठीक है, सिर्फ लैपटॉप छोड़ के। हाँ, लैपटॉप अलग से आपको, लैपटॉप और मोबाइल नहीं आता है उसमें, क्योंकि मोबाइल हमारे पास है ऑलरेडी और लैपटॉप आपको अरेंज करना पड़ेगा। तो लैपटॉप अगर सेकंड हैंड लेने जाओ आप, अगर पुणे मुंबई जैसे सिटी में आप रहते हो या कोई भी बड़ी सिटी में, दस पंद्रह हज़ार में आपको लैपटॉप मिल जाता है अच्छा वाला, ठीक है, बहुत सारे स्टोर्स है, तो कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। उसके बाद जो है वो इम्पोर्टेंट है, आइए वहाँ पे लास्ट आखिरी के नौ क्वेश्चंस है, उसके बाद हम ईटीआर पे जाएंगे, ठीक है। चलो यहाँ तक सबका क्लियर हो गया है, एक बार क्लियर टाइप कर दो चैट बॉक्स में, type clear in the chat box. यहाँ तक किसी को कुछ सवाल है तो पूछ लो, थर्टी मिनट्स हमारे हो गए हैं, कुछ सवाल है तो अभी पूछो, एक दस मिनट हम क्यू एन ए लेंगे अगर सवाल है तो, नहीं तो हम आगे बढ़ेंगे। Yes, any questions? Meera ji, Aniket ji, Sagar ji, Mhetre sir, Vishwas sir, any questions? Sanjay ji, कोई क्वेश्चन है आपको? शर्मा जी, शर्मा मैडम, सर है कि मैडम है, I don't know. ठीक है, चलो आगे बढ़े। हाँ, पीसी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं। आपके पास अगर पीसी है तो तेरह सौ चौदह सौ रुपये का एक कैमरा आता है जो आप पीसी के ऊपर लगाएंगे, ठीक है, तो उसी में माइक भी होता है, उसी में कैमरा भी होता है। चौदह सौ रुपये में आपका प्रॉपर सेटअप हो जाता है अभी के लिए, ठीक है। और एक अपने घर में एक ट्यूबलाइट होती है, उसको ऐसे अगर लगा दोगे आप सामने तो अच्छा सा लाइट आ जाएगा आपके फेस पे, हो गया, बाकी ज़्यादा खर्चा करने की जरूरत नहीं, ठीक है। चलो अग, अगले पेज पे चलते हैं, ऑडियंस सिलेक्शन। ऑडियंस सिलेक्शन क्या है अभी ये समझ लो। ये सब कुछ करना क्यों इंपॉर्टेंट है, द रीजन बिहाइंड दैट, हमें क्लैरिटी होनी चाहिए कि हम कौन सा कोर्स बना रहे हैं, किसके लिए बना रहे हैं, तब जाके कल जो हम ऐड सीखने वाले हैं फेसबुक ऐड, वो ऐड हम सही से लगाएंगे। क्योंकि मैंने आपको बोला है कि कल के कल 25 लोग कम से कम आपके व्हाट्सएप ग्रुप में आने चाहिए, ठीक है, कल के कल ये होना चाहिए। तो इसके लिए हमें ये पता होना चाहिए क्लियर कट कि हमारा जो कोर्स है वो किसके लिए है, ठीक है। अभी आगे बढ़ेंगे, who are you doing this program for, आप स्पेसिफिकली किसके लिए ये प्रोग्राम करने वाले हो, मेल के लिए या फीमेल के लिए या दोनों के लिए।
देखिए अभी मेरे पास एक स्टूडेंट है जो ब्यूटी का सिखाती है, मुंबई की है, तो वो स्पेसिफिकली सिर्फ और सिर्फ लेडीज़ के लिए प्रोग्राम करती है। तो उनका बहुत क्लियर है कि सर मुझे सिर्फ लेडीज़ के लिए ही प्रोग्राम करने हैं। तो आप सोचो कि आप किसके लिए ये प्रोग्राम करना चाहते हो, और अगर आप चाहते हो कि सर मैं दोनों के लिए ट्राई करता हूँ, तो पहले दोनों के लिए ट्राई करो, और बाद में आपको अगर समझे कि नहीं सर लेडीज़ से ज़्यादा तो जेंट्स आ रहे हैं मेरे प्रोग्राम में, तो आप सिर्फ जेंट्स पे फोकस कर सकते हो। और कैसे करोगे ये कल हम सीखेंगे इसको कि फेसबुक ऐड में कैसे आप सिर्फ और सिर्फ जेंट्स को टारगेट कर सकते हो, ठीक है, कैसे आप सिर्फ और सिर्फ लेडीज को टारगेट कर सकते हो, ठीक है। तो लिखो पहले कि आपका प्रोग्राम किसके लिए है, gender of your audience. Number दो है age group of your audience, be very specific. कौन से एज ग्रुप को सिखाओगे आप? अभी यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है। अगर आप 10 से 20 साल के बच्चों को सिखाना चाहते हो, ठीक है, 10 से 20 साल के बच्चे, तो आपके फेसबुक ऐड वो बच्चे देखेंगे कि उनके माँ बाप देखेंगे? उनके माँ बाप देखेंगे। तो आपका टारगेटेड एज क्या हुआ, 10 से 20 हुआ या फिर 30 टू 50 हुआ? कौन आंसर करेगा इसका? आपका टारगेटेड एज क्या रहेगा, 30 टू 50 और 10 टू 20?
Thirty to fifty sir.
हाँ, क्योंकि आपको एडवर्टाइजमेंट लगाना है जो कि 30 टू 50 वाले लोग देखेंगे या 50 के ऊपर वाले लोग देखेंगे, तब वो उनके बच्चों को बोलेंगे। समझो कोई एक मेरे पास एक स्टूडेंट है जो एबेकस सिखाती है, एबेकस। अभी एबेकस मेरे बच्चों को सिखाना है, ये डिसीजन कौन लेगा? बच्चे। कौन लेगा ये डिसीजन? उनके माँ बाप लेंगे, राइट। सो लिखना पड़ेगा, पेरेंट्स लेंगे ना, सो हमें पेरेंट्स को टारगेट, तो वहां पे आपको ब्रैकेट में लिखना है टारगेटेड एज ग्रुप 10 से 20, ब्रैकेट में 30 से 55 पेरेंट्स को टारगेट करेंगे, ऐसा लिख सकते हो आप, ठीक है। उसके बाद है what all languages you want to launch your course, tick the first course language. अभी यहाँ पे ध्यान से सुनो, बहुत सारे लोग मुझे पूछते हैं सर मराठी में किया हमने कोर्स तो हिंदी में किया है तो, आप जिस भाषा में कंफर्टेबल हो, देखो मैंने पहले स्टार्ट किया था हिंदी से, लेकिन मुझे अच्छा नहीं लगा, फिर मैं जितना कॉन्फिडेंट मराठी में होता हूँ उतना नहीं होता, तो मैंने इंग्लिश में भी करके देखा कुछ दिन, फिर मैंने सोचा कि चलो यार मराठी पे चलो वापस।
क्योंकि जो मातृभाषा है या जो भाषा में हम बात करते हैं एवरी सिंगल डे, उसमें ज़्यादा कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है, उसमें ज़्यादा फास्ट थॉट्स घूमते हैं हमारे माइंड में। सो, अगर आप कंफर्टेबल हो मराठी, सो लिखो Marathi. If you are comfortable in Hindi और English, you can write that. कुछ कुछ कोर्सेज ऐसे हैं जिसकी डिमांड ही है कि आप इसकी इसी लैंग्वेज में करना चाहिए। अगर आप IT का कोर्स सिखा रहे हो समझो, ठीक है, और आप टारगेट कर रहे हो बैंगलोर के ऑडियंस को, दिल्ली के ऑडियंस को, तो आपको कौन सी लैंग्वेज यूज़ करना पड़ेगा? हिंदी या इंग्लिश। फिर वहाँ पे चॉइस नहीं है आपके पास। लेकिन आप महाराष्ट्र के ऑडियंस को टारगेट कर रहे हो और आपका कोर्स जो है वो जनरल कोर्स है, मेडिटेशन सिखा रहे हो, पेरेंटिंग सिखा रहे हो, हैप्पी लाइफ सिखा रहे हो, स्ट्रेस फ्री लाइफ का ये सिखा रहे हो, तो उसमें क्या कोई भी लैंग्वेज चलेगी, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मॉर्निंग में क्लास होते हैं, पता है ना आपको, मॉर्निंग क्लास होते हैं कुछ। शर्मा जी, शर्मा जी आपको मराठी समझती है क्या? जरा मुझे चैट बॉक्स में बताना। सो, बहुत सारे ऐसे कोर्सेज होते हैं मॉर्निंग क्लासेस वाले कि लोग चार दिन पाँच दिन सिखाते हैं, वो कोर्स भी आप शुरू कर सकते हो अगर आपका मेडिटेशन में ज़्यादा you know experience है या आपका नॉलेज है तो, ठीक है। उसके बाद है लैंग्वेज लिख दो वहाँ पे। उसके बाद है जियो लोकेशन। जियो लोकेशन मतलब कौन से सिटी, कौन से शहर, कौन से स्टेट और कंट्री को आप टारगेट करोगे। देखो मुझे अगर कोई पूछे तो मैं बोलूँगा मैं महाराष्ट्र को टारगेट करूँगा, क्योंकि मराठी है। महाराष्ट्र की लोक संख्या जो है, जो पॉपुलेशन है महाराष्ट्र की, वो है बारह करोड़। बारह करोड़, उसमें से कम से कम सेवेंटी परसेंट लोग इंटरनेट पे है, सिक्सटी टू सेवेंटी, यानी पकड़ के चलो सात से आठ करोड़ लोग अभी इंटरनेट यूज करते हैं। उसमें से कम से कम चार पाँच करोड़ लोग तो फेसबुक यूज करते होंगे। इसका मतलब हम वो चार पाँच करोड़ लोगों तक पहुंच सकते हैं फेसबुक के माध्यम से। पिछले चार सालों से मैं महाराष्ट्र में ऐड चला रहा हूँ, आज भी नए नए लोग मेरे साथ जुड़ते हैं। इसका मतलब अगले दस साल कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है हमें, ऐड के माध्यम से हम जा सकते हैं उनके पास, ठीक है, क्लियर। तो लोकेशन डिसाइड करो कि कौन से लोकेशन में करना है, इंडिया करना है, महाराष्ट्र करना है, डिसाइड करो। Relationship status of your audience, अभी ये उनके लिए है जो रिलेशन पे कोर्स बनाएंगे, आपके लिए कुछ काम का नहीं है। अगर आपका कोर्स है कि हैप्पी मैरिड लाइफ और आपकी <laughs> जो एड है वो डिवोर्स होने हुए हुए लोगों को दिख रही है, तो वो आएंगे क्या आपके कोर्स में? वो बोलेंगे अरे यार हमें क्यों दिखा रहे हो ऐड, हमारा तो ऑलरेडी डिवोर्स हो गया है। या फिर ऐसे लोगों को दिख रही है जिनको मैरिज को अब बहुत टाइम है अभी, या ऐसे लोगों को दिख रही है जिनका मैरिज होके बीस साल पच्चीस साल हो गए, तो इसलिए यहाँ पे लिखना है relationship status of your audience. जरूरत नहीं है जो लोग नॉर्मल कोर्स बना रहे हैं उनको, ठीक है। Job titles, designation of your audience, कहाँ जॉब करते हैं, क्या जॉब करते हैं, कैसे लोगों को दिखाना चाहोगे, मैनेजर जो है उनको, या जो सीईओ है उनको, या जो वर्किंग प्रोफेशनल है उनको, या जो बिजनेस ओनर है उनको, या जो हाउस वाइफ है उनको, किसको दिखाना चाहोगे एड्स। ये आपको कल बहुत काम में आएगा, इसलिए मैं आज ही इसका तैयारी करके ले रहा हूँ आपसे। उसके बाद है सात नंबर का question, specific industry of your audience. कौन सी इंडस्ट्री की है आपके ऑडियंस, वो लिख सकते हो आप। जैसे कि एग्जाम्पल, कोई अगर ब्यूटी का कोर्स ले रहा है तो उसको ब्यूटिशियन इंडस्ट्री लगेगी, कोई अगर पेरेंटिंग या ऐसे कोई कोर्स ले रहा है तो उसको मोटिवेशन वाली इंडस्ट्री या सेल्फ डेवलपमेंट वाली इंडस्ट्री लगेगी, कोई अगर आईटी के कोर्सेस ले रहा है तो उसको आईटी इंडस्ट्री के लोग लगेंगे, कोई अगर हैप्पीनेस के कोर्सेस सिखा रहा है तो उसको सेल्फ मोटिवेशन इंडस्ट्री या सेल्फ हेल्प इंडस्ट्री, ऐसे लोग लगेंगे, ठीक है। सो वो लिख सकते हो आप। Education status of your audience, इसकी ज़रूरत नहीं होती लेकिन फिर भी लिख सकते हो कि आपको एजुकेशन कौन क्या लेवल पे चाहिए लोगों का। देखो ये लिखना ज़रूरी क्यों नहीं है ये भी बोलता हूँ मैं आपको। जो इंसान फेसबुक यूज़ कर सकता है उसी के पास हम पहुँच सकते हैं, बराबर है। तो जो इंसान फेसबुक यूज़ कर रहा है उसको इतना तो होगा ही दिमाग, राइट, उसको इतना तो पता ही होगा कि क्या कैसे इंटरनेट चलता है और ये सारी चीज़ें, ठीक है। सो ये लिखना ज़रूरी नहीं है। Work status of your audience, work status important क्यों है कि वो जॉब कर रहा है कि घर पे बैठा है। अगर घर पे बैठा है तो वो आपको आपके कोर्स के पैसे देगा क्या, यस नो। देखो सिर्फ समाज सेवा ये हमारा उद्देश्य है क्या? टू बी वेरी क्लियर, हमें अगर जेब में पैसे नहीं आएंगे तो हम कितने दिन समाज सेवा करेंगे, कितने दिन कर पाएंगे? ज़्यादा से ज़्यादा छः महीने, एक साल। अगर मुझे कोई पैसा नहीं मिला ट्रेनिंग से तो मैं कितने दिन ये ट्रेनिंग कर पाऊंगा फ्री के? एक साल कर पाऊंगा ज़्यादा से ज़्यादा, उसके बाद क्या? तो इसीलिए ये हमारा बिजनेस भी है और सोशल वर्क भी है, सो हमें इसको बैलेंस करना है, ठीक है। सो हमें ऐसे लोग चाहिए जिनके जेब में पैसा है, ताकि वो पैसे देंगे तो हमारी गाड़ी आगे बढ़ेगी और उनकी भी गाड़ी आगे बढ़ेगी, हम और लोगों को हेल्प कर पाएंगे। टू बी वेरी क्लियर, अगर मेरे पास आके लोग बोलने लगे कि सर हमें फ्री में सिखाओ, तो मैं तो सिखा दूंगा, समझो मैं सिखा दूंगा उनको फ्री में, चलो मैं सिखाता हूँ आपको फ्री, लेकिन फिर कितने लोगों को सिखा पाऊंगा ऐसे?
सो इसके लिए ये घूमने के लिए, साइकिल घूमने के लिए आपको थोड़ा सा चार्ज करना पड़ेगा। सो वर्क स्टेटस, जिसके जेब में पैसा होगा सिंपली वो आपको पैसा देगा। चलो अभी बाकी का जो है वो हम बाद में करेंगे, ठीक है। अभी हमें एक चीज समझना है, ईटीआर, ठीक है। सो आपको अभी पेन पेपर का बहुत काम है आज, हाँ, कल नहीं है आपको पेन पेपर का, कल आपको टेक्निकल चीजों का काम है। सो यहाँ पे अगला जो क्वेश्चन है वो है problem area of your target audience. इसके अंदर आपको दस प्रॉब्लम लिखने हैं कि कौन से प्रॉब्लम फेस कर रही है आपके ऑडियंस। मैं क्या लिखूंगा इधर, समझो अगर मैं मुझे लिखना है तो मैं क्या लिखूंगा कि मेरे ऑडियंस के पास पैसा नहीं है, उनको पैसा कमाना है। नंबर दो, उनको रिस्पेक्ट कमानी है। नंबर तीन, उसको उनको एक नया करियर शुरू करना है। नंबर चार, उनको फ्रीडम लाइफस्टाइल एंजॉय करना है। नंबर पाँच, उनको अच्छा लाइफस्टाइल एंजॉय करना है, राइट। नंबर छः, उनको एक लोगों ने जानना चाहिए, इसलिए वो कोच बनना चाहते हैं। ये ऐसे प्रॉब्लम्स लिखो कि क्या प्रॉब्लम्स फेस करी है आपके ऑडियंस, राइट। अगर आप पेरेंट्स के लिए कोर्स बना रहे हो तो आप लिख सकते हो कि बच्चे उनका सुनते नहीं, बच्चों को उनको अच्छी परवरिश करनी है इसलिए करना है। वो अगर आप कोई मेडिटेशन या स्ट्रेस फ्री लाइफ का बना रहे हो तो वहाँ पे आप लिख सकते हो कि खुद के लिए टाइम नहीं मेरे ऑडियंस को, हेल्थ पे ध्यान नहीं है उनका, उनका जो माइंड लेवल पे वो और ख़राब होते जा रहे हैं, राइट। उनके जो विचार है उनको अपलिफ्ट करने की ज़रूरत है। सो ऐसे लिखो जो भी प्रॉब्लम आपको समझते हैं, दस प्रॉब्लम लिख दो। दस से ज़्यादा लिखिए तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपने ज़्यादा प्रॉब्लम लिख दिए, समझो दस से ज़्यादा, पंद्रह बीस, तो भी ठीक है, ठीक है। ये होने के बाद हम ईटीआर पे आने वाले हैं। हो गया कि मुझे बोलो। सो सेटिंग योर ऑथोरिटी, ये मैं आपको आज बताऊंगा और ये आपको लिख के रखना है। और आज का एक टास्क भी मिलेगा आपको जाने से पहले, आपको एक होमवर्क मिलेगा आज। हम्म, हो गया? जस्ट हो गया कि just type yes in the chat box. So आगे बढ़ेंगे हम। मैं एक कुछ शेयर करूंगा आपके साथ, ग्रुप में भी शेयर करूंगा और uh, मेरी स्क्रीन पे भी शेयर करूंगा। Just once you are done, type done in the chat box. Share कर दूं अभी? हो गया आपका? देखो सिखाने के लिए मेरे पास बहुत है। ये क्लास जो है ना, ये कम से कम सात दिन चल सकता है ऐसी, कम से कम सात दिन। उसके बाद भी शायद मुझे ऐसा लगेगा कि अभी भी बाकी है बहुत कुछ, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि तीन दिन के अंदर मैं आपको बहुत सारी चीज़ें क्लियर कर दूं जो आपको ज़रूरत है।
कोर्स शुरू करने के लिए, ठीक है। सो अभी हम जाएँगे ऑथोरिटी सेटिंग पे। E T R, what is E T R, समझ लो ई टी आर का मतलब। ई टी आर का मतलब है setting your authority, earn the right, ठीक है। आपको कभी भी अगर कोई पूछता है अभी कि आप कौन हो, तो आपको ऐसा नहीं बोलना नॉर्मली कि I am Sagar Garve, ऐसा नहीं बोलना। आपको बोलते वक्त ये अभी पूरा याद करना है, ठीक है, जो मैं आपको सिखा रहा हूँ आज। और ये आपको लिखना है, लिख के अपना अपना खुद का आपको ग्रुप में भी डालना है। And one more time I am repeating, जो इंसान ये तीन दिन सीरियसली करेगा उसको चौथे दिन प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है, वो शुरू, शुरुआत कर पाएगा अपनी फटाक से, ठीक है। चौथे दिन आपको मेरे साथ एक कॉल भी मिलेगा जिसपे हम पर्सनली बात करेंगे, ठीक है। चौथे दिन, पांचवें दिन जब भी आप चाहो आप ले सकते हो। See now will understand the E T R. E T R का मतलब होता है, ई मतलब अर्न द राइट, यानी लोग आपको किसी एक स्पेसिफिक सब्जेक्ट का अगर एक्सपर्ट मानते हैं तो क्यों मानते हैं या क्यों मानना चाहिए उन्होंने, तो इसके लिए हमें एक ई टी आर करना होता है। वो कैसे करते हैं, यहाँ पे देखिए, पहले हम बोलते हैं हाय I am, यहाँ पे आपका नाम होता है, जैसे कि hi I am Sagar Garve. इसके बाद होता है I am अ, अभी यहाँ पे your designation, मतलब hi I am Sagar Garve, I am a digital coach, ये हो गया। उसके बाद I help, ये आपको मैं देता हूँ, लिखने की जरूरत नहीं है, लेकिन लिख लेना तो भी। I help, किसको हेल्प करोगे, your targeted audience. देखो मैंने आपको टारगेटेड ऑडियंस लिखने को बोला, अभी वहाँ से कॉपी पेस्ट करके यहाँ पे डाल सकते हो, right. So I help, your targeted audience कौन है, I help coaches and consultant, I help coaches and consultant to grow their business. अभी यहाँ पे एक आपको लिखना है आउटपुट, ठीक है, टारगेटेड ऑडियंस हो गया। इसके बाद आपको लिखना है आउटपुट, आउटपुट, ठीक है, output. I help them, I help coaches and consulting consultant to grow their business by using my, अभी your formula, आपके एक जो फॉर्मूला होगा उसको एक नाम देंगे। जैसे मेरे फॉर्मूला को मैंने नाम दिया है बूट कैंप मेथड। क्या नाम दिया है, बूट कैंप मेथड। अभी अगर आपको आपके फॉर्मूला को क्या नाम देना है ये नहीं समझा तो मैं आपको हेल्प कर दूँगा, don't worry. सिर्फ तीन दिन नहीं, अगले तीस दिन तक मैं आपको व्हाट्सएप सपोर्ट दे रहा हूँ एक महीने का। ये जो फीस आपने पे किया है इसके अंदर आपको अगले तीस दिनों तक, यानी नौ दस ग्यारह को आपका ये बूट कैंप खत्म हो जाएगा। सो ग्यारह फरवरी से लेकर ग्यारह मार्च तक, आप व्हाट्सएप ग्रुप में कोई भी सवाल पूछ सकते हो, विद इन 24 आवर्स उसका आंसर आपको मिल जाएगा। ओके, सो अभी ये लिखो, hi I am your name, यहाँ पे जो है आपका नेम आएगा, यहाँ पे मैं इसको कलर कर देता हूँ अलग से ताकि आपके ध्यान में आए, ठीक है। फिर यहाँ पे I am your designation डालना है आपको, यहाँ पे इसको मैं अलग कलर कर देता हूँ, ठीक है। I help your targeted audience आएगा यहाँ पे कि आप किसको टारगेट कर रहे हो, ठीक है। उसके बाद है आउटपुट, क्या आउटपुट देने वाले हो उनको, वो यहाँ पे आप लिखोगे by using your formula, by using आपका जो भी मेथड है वो, ठीक है। सो आपका मेथड आप यहाँ पे डालोगे, ठीक है। Hi I am Sagar Garve, I am a digital coach, I help coaches and consultant to grow their business by using my boot camp method. तो आप क्या लिखोगे, समझो आप एक हेल्थ कोच हो, आप लोगों को सिखाते हो कि अच्छी हेल्थ कैसे करना है, तो आप क्या लिखोगे, hi I am Rajesh, example, I am a health coach and I help, समझो आप लेडीज के लिए काम करते हो तो I help females above the age 35 to get fit by using my fitness formula, ऐसा कुछ लिखोगे आप, ठीक है। जैसे अगर आ-, आप IT का कोर्स बनाना चाहते हो तो आप क्या लिखोगे, hi my name is X Y Z, जो भी आपका नाम है वो, my name is X Y Z and I am a IT professional coach, I help existing work, uh, working professionals to enhance their salary by learning advanced IT courses by using my XYZ formula, जो भी आपका है वो फॉर्मूला का नाम देंगे आप, तो ऐसा कुछ लिखें। आता हेच जर तुम्हाला यही आपको अगर हिंदी या मराठी में बोलना है तो कैसे बोलेंगे, सेम टू सेम इसको ट्रांसलेट करना है लेकिन थोड़ा सा अच्छे से। नमस्ते, मेरा नाम है Sagar Garve, मैं एक डिजिटल कोच हूँ और मैं कोचेस और कंसल्टेंट को हेल्प करता हूँ उनका रेवेन्यू बढ़ाने में, उनका बिजनेस बढ़ाने में by using my boot camp method. नमस्ते, मेरा नाम राजेश है, मैं एक हेल्थ कोच हूँ और मैं 35 से ऊपर के जो लेडीज है उनको मदद करता हूँ हेल्दी और फिट रहने के लिए by using my fitness formula. समझ रहे हो आप, ये इजी है क्या? ये type easy in the chat box. कितने लोगों को नहीं आ रहा है ये कैसे करना है तो मैं बता देता हूँ।
सो आपको ये लिखना है अपना और ग्रुप में डालना है, ठीक है। मैं इसको डाल देता हूँ ग्रुप में, अभी इसको कॉपी करता हूँ यहाँ से, कॉपी, और आपको अपना अपना ऐसा लिख के आज किसी भी हालत में, आज की डेट में आपको ये ग्रुप में डालना ही है। Okay, no reasons, okay, no reasons कि सर ये हुआ वो हुआ, कुछ नहीं सुनना चाहूंगा मैं, ठीक है।
तर एक
यस बोलिए।
अं, त्याच्यात युअर टार्गेटेड ऑडियन्सला काय
टार्गेटेड ऑडियन्स म्हणजे तुम्ही कोणासाठी कोर्स तयार करत आहात, फॉर हुम,
माझा कोर्स असेल तर मी काय म्हणू शकतो तिथं?
कोण आहे तुमचं टार्गेटेड ऑडियन्स सांगा मला. Who is your targeted audience?
Above forty.
Sorry,
Above forty, above forty age असणारे लोक आणि जे कामावर जाऊ शकतात.
अबाउ फोर्टी ना। सो आप ऐसा बोलो ना कि मैं चालीस से ऊपर जिनका एज है उनको आप क्या सिखाओगे, आप पूरा बताओ मुझे sentence, so I will make a sentence for you.
अं, मी विश्वास गोळे, रेकी ग्रँड मास्टर. मी चाळीसच्या वर अं, जी दवाखान्याला कंटाळलेली लोक आहेत अशा लोकांसाठी रेकी हिलिंग शिकवू शकतो, ज्यामार्फत तुम्ही तुमचं स्वतःचं आरोग्य सुधारू शकता, घरातल्यांचं आणि तुमच्या मित्रमंडळींचंही सुधारू शकता.
हम्म, सो आप ऐसा बोलोगे, सुनिए अभी ध्यान से। नमस्कार, मेरा नाम है विश्वास गोड़े और मैं एक रेकी हीलर और कोच हूँ। मैं हेल्प करता हूँ उन लोगों को जिनकी उम्र या जिनकी एज चालीस से ऊपर है। अगर आप भी चालीस के ऊपर है और आप हेल्दी जिंदगी जीना चाहते हैं तो मैं आपकी मदद कर सकता हूँ। इतना इतना बोल सकते हो आप। बाय यूजिंग माय, आपकी मेथड को कुछ नाम दे दो, by using my ten x healing formula, ऐसा लिख दो कुछ, by using my ten x healing formula और by using my natural healing process, असं तुम्ही म्हणू शकता। मराठीत पण वापरू शकता, हे काय अडचण नाही। आता मी पुन्हा म्हणून दाखवतो तुम्हाला। आपण त्याला नाव देऊ नॅचरल हीलिंग प्रोसेस, ठीक है। सो आप ऐसा बोलोगे, नमस्कार, मेरा नाम है विश्वास गोड़े और मैं एक रेकी हीलर हूँ। मैं ऐसे लोगों को हेल्प करता हूँ जो चालीस से ऊपर है और मैं उनको हेल्प करता हूँ कि वो एक अच्छी हेल्दी जिंदगी कैसे जी सकते हैं और अपने दोस्तों को और फ्रेंड्स को भी एक अच्छा जीवन जीने में हेल्प कैसे कर सकते हैं by using my natural healing process. अगर आप भी ये सीखना चाहते हैं तो नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करें। ऐसा आप वीडियो बना सकते हो और लगा सकते हो फेसबुक के ऊपर, ठीक है। तो आपका स्क्रिप्ट रेडी है, ठीक है। हे लिहा, चार, चार पाँच छह बार जब लिखोगे ना आप तो आपको और क्लैरिटी आएगी। लिखते जाओ उसको कि और बेटर कैसे लिखूं, और बेटर कैसे लिखूं, और बेटर कैसे लिखूं, है ना। हाँ लिखते जाओ वहां पे, यस यस लिखते जाओ, यस। देखो हम जब स्कूल में थे, ध्यान में जरा ध्यान से देखना इधर मैं क्या बोल रहा हूँ। जब हम स्कूल में थे एंड फर्स्ट टाइम हमें बोला था कि वन टू थ्री लिखो, राइट। सो हम कितने बार कोशिश करते थे उसका, और कई दस बार बारह बार लिखने के बाद फिर कहीं जाके हमने वो बी निकाला, ए निकाला, थ्री फोर ऐसा लिखा। So this is like that same, okay. जितने ज्यादा बार लिखोगे उतना क्लैरिटी आएगा, ठीक है। ऑथोरिटी सेटिंग हो गया है सबका, क्लियर है, ओके। चलो कोई क्वेश्चन है किसी को? चलो पूछना है तो पूछ लो अभी फटाफट। मुझे एक क्वेश्चन है, नहीं तो आपको अगर कोई क्वेश्चन नहीं होगा तो मुझे एक क्वेश्चन है। देखो अभी कंप्लीट 56 मिनट हुए हैं ये क्लास चालू करके, एक घंटा भी नहीं हुआ अभी तक। मुझे बोलो कितने लोगों को ऐसा लग रहा है थोड़ा सा ten percent five percent confident कि यार हाँ पॉसिबल तो है ये चीज, ये है क्लास, ये मजा आया अभी आज तो मजा आया मुझे। How many people are feeling that? Type me in the chat box और raise your hand if your video is on, right. लग रहा है आपको? Good good.
Yes
तो अभी तीन दिन है, डोंट वरी, तीन दिन के अंदर पूरा समझ जाएगा आपको, सिर्फ आप हंड्रेड परसेंट ध्यान दो। रोहिणी मैडम आपने लेट ज्वाइन किया, I understand, तो आप एक काम कीजिएगा, इसका रिकॉर्डिंग मिलेगा आपको, तो आप वो रिकॉर्डिंग देख के पूरा एक्सरसाइज फॉलो करना है आपको, ठीक है, जो भी मैं सिखा रहा हूँ।
सर
राधा जी आपको भी करना है, यस बोलो बोलो बोलो।
एक हाँ, सर अम, एक इमरजेंसी आ गई है तो मैं कल क्लास अटेंड नहीं कर पाई या परसों भी नहीं अटेंड कर पाई, तो सीख पाऊँ?
हाँ रिकॉर्डिंग मिल जाएगा आपको बिल्कुल। और आप क्या करना, अगर आप क्लास नहीं, देखो सबके लिए है ये मैसेज, किसी भी कारणवश आप अगर क्लास नहीं अटेंड कर पाए और आपने रिकॉर्डिंग देखा और आपको प्रॉब्लम आया, so you can directly connect with me, no problem at all, okay. आप सिर्फ मुझे एक व्हाट्सएप पे मैसेज डालना कि सर मैंने ये तीसरे दिन का क्लास देखा लेकिन उसके अंदर मुझे ये समझा नहीं, तो क्या आप मुझे हेल्प करेंगे, तो मैं हंड्रेड परसेंट हेल्प करूंगा, ठीक है।
Thank you.
लेकिन बिना क्लास देखे मत बात करना, बस
Okay okay, thank you, thank you so much.
Class देखा नहीं और वैसे मत सवाल पूछना, ठीक है ना। हाँ चलो चलो आगे बढ़ेंगे, क्लियर।
Thank you.
हम्म अभी बढ़ते हैं हम कोर्स स्ट्रक्चर के ऊपर। जो हमारा अगला पॉइंट है वो है कोर्स का स्ट्रक्चर कैसे रेडी करेंगे, ठीक है। कोर्स का स्ट्रक्चर कैसे रेडी होता है, सो उसके लिए मुझे है ना मेरा व्हाइट बोर्ड शेयर करना पड़ेगा आपके साथ, और आपको उस पर देखना पड़ेगा और लिखना भी पड़ेगा साथ साथ। तो let me just share my white board, एक मिनट दीजिए मुझे, मैं शेयर करता हूँ, ठीक है। इसीलिए मैं बार बार जो फ्री वेबिनार हो रहा था ना उसमें बार बार ये इसीलिए बोल रहा था कि this would be a very different program for all of you. आपने सिर्फ सुना होगा अभी तक ज्ञान वाले प्रोग्राम होते हैं, ये this is not a ज्ञान program, this is a practical session जहाँ पे हम करवाते हैं चीजें लोगों से। जस्ट अ मिनट, हाँ सो मैं देखता हूँ अगर ये बोर्ड आपको सही से दिखे, कोशिश करके। हाँ ये सही रहेगा मेरे हिसाब से। हम्म हम्म, नहीं हो रहा है ये शेयर, एक मिनट रुक जाओ। हाँ हाँ, व्हाइट बोर्ड दिखाई दे रहा है क्या आपको? जरा मुझे बोलना, जब भी दिखे मुझे बोल देना। अच्छा दिख रहा है व्हाइट बोर्ड, गुड। मैं जो लिखता हूँ वो दिखता है क्या एक बार वो मुझे बोलना, यहाँ पे दिख रहा है ये अभी? गुड, ओके। चलो तो इसको करता हूँ मैं इरेज एंड uh, चलो ठीक है। अगर समझो कुछ नहीं दिखा तो बोलना मुझे, ठीक है। Just a minute. हम्म, चलो अभी समझते हैं कोर्स का स्ट्रक्चर कैसे होना चाहिए। चाहे आप कोई भी टॉपिक चूज करो या कोई भी विषय चूज करो, सबसे इंपॉर्टेंट होता है, बहुत सारे लोगों को लगता है कि सर हमें रिकॉर्डिंग करना पड़ेगा क्या पहले कोर्स, तो इसका आंसर है नो। आपको कोर्स जो है वो रिकॉर्ड करके रखने की ज़रूरत नहीं है। अभी बहुत इजी चीज़ बोलता हूँ आपको मैं, ध्यान से सुनना, अभी बहुत ही इजी चीज़। ये अगर आपने समझ लिया अगले 20-25 मिनट, तो आप चौथे दिन अपना कोर्स सीधा लॉन्च कर सकते हो। क्या करना है सुनो। सबसे पहले आपका टॉपिक फाइनल हो गया, ठीक है। यहाँ पे मैं लिखता हूँ, थोड़ा इसको छोटा कर देता हूँ। हाँ, पहले आपका टॉपिक फाइनल हो गया, राइट, ओके। उस टॉपिक के ऊपर आपको एक कोर्स बनाना है, राइट। तो वो कोर्स कैसे बनाना है और कैसे लॉन्च करना है ये समझ समझ लो जरा। अभी क्या होगा कि आप अगर रिकॉर्डिंग करते बैठे तो बहुत टाइम पास होगा आपका, और आपको पता भी नहीं कि लोग लेंगे कि नहीं। तो इसके इसके लिए पहले क्या करना होता है, स्ट्रक्चर के लिए समझ लो। सबसे पहले जो कल हम सीखेंगे, फेसबुक ऐड हम लगाएँगे एक, ठीक है। वो ऐड लगा के हम हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में लोगों को लेकर आएँगे, ठीक है। देखो ऐड लगाया, ऐड लगाकर हम व्हाट्सएप ग्रुप में लेकर आएँगे लोगों को। उसके बाद हम उनके लिए करेंगे फ्री प्रोग्राम, ठीक है। और ये प्रोग्राम कैसे करेंगे हम, कम से कम दो या तीन दिन का प्रोग्राम करेंगे, एक दिन का नहीं करेंगे। जैसे मैं करता हूँ वैसा नहीं करेंगे आप। आप दो या तीन दिन का प्रोग्राम करेंगे पहले स्टार्टिंग में, दो दिन या तीन दिन, ठीक है, टू डेज और थ्री डेज। और उसके बाद है ना, आप उन्हें एक छोटा सा प्रोडक्ट सेल करेंगे। प्रोडक्ट का मतलब क्या है कि आप अगला कोर्स जो है वो उनको बताएँगे, विच इज कॉस्टिंग बहुत ही कम, चार सौ निन्यानवे या नौ सौ निन्यानवे के आसपास आप उन्हें सेल करेंगे कि। और इसमें क्या देंगे आप चार सौ निन्यानवे नौ सौ निन्यानवे में, अगर आपने तीन दिन सिखाया है तो अगला कोर्स सात दिन का आप उनको पढ़ाएँगे कि सात दिन में आपको ये पढ़ाने वाला हूँ या दस दिन पढ़ाने वाला हूँ, ऐसा कुछ करेंगे आप। अभी यहाँ पे है इंपॉर्टेंट पॉइंट, जब आप पैसे लेकर किसी को सात दिन पढ़ा रहे हो या दस दिन पढ़ा रहे हो तो ये सात दिन का आपको क्या करना है, रिकॉर्डिंग करना है। कहाँ पे करना है ये रिकॉर्डिंग? जूम पे करना है, जैसे अभी रिकॉर्डिंग हो रहा है हमारा वैसे। और इसी को नेक्स्ट टाइम कोर्स करके सेल करना है। समझ रहे हो आप? यानी एक बार आपने रिकॉर्डिंग, एक बार आपने लाइव सिखाया, वो रिकॉर्डेड रेडी हो गया, अभी उसी को आप next time as a course sell करोगे या कोर्स एज अ बोनस आप दोगे लोगों को। फिर से एक बार समझ लो, समझो आपने अभी एक टॉपिक चूज किया, उसके ऊपर फेसबुक ऐड लगाई, फिर लोगों को व्हाट्सएप ग्रुप में लेकर आए, फिर उनको फ्री में आपने दो या तीन दिन का ट्रेनिंग दिया regarding naturopathy, regarding reiki, regarding IT, regarding beauty, regarding कोई भी समझो पेरेंटिंग, ऐसा आपने ट्रेनिंग दिया दो से तीन दिन का उनको। उसके बाद आपने एक छोटा प्रोडक्ट सेल किया हो, तीन दिन अगर दे रहे हो तो कम से कम नौ सौ निन्यानवे या पंद्रह सौ रुपये सेल करना, उसके नीचे नहीं करना, पाँच सौ रुपये नहीं करना तीन दिन के बाद। दो दिन का कर रहे हो तो कर सकते हो पाँच सौ, है ना। पाँच सौ जनरली मैं बोलता ही नहीं, क्योंकि मार्केट है पाँच हज़ार का मार्केट है अभी महाराष्ट्र का, लेकिन वो आपको मैं आगे आगे सिखाऊंगा कैसे करना है। लेकिन कम से कम अगर दो दिन तीन दिन सिखा रहे हो तो नौ सौ निन्यानवे चार्ज करना उसके बाद के प्रोग्राम के लिए। समझ लो पहला प्रोग्राम फ्री है, उसके बाद वाला प्रोग्राम, ठीक है। सो नौ सौ निन्यानवे चार्ज करेंगे, उसमें हम सात दिन सिखाएंगे। क्या सिखाएंगे सात दिन? अगर आप रेकी वाले हो तो आप सात दिन रेकी सिखाएंगे, अगर आप पेरेंटिंग वाले हो तो पेरेंटिंग सिखाएंगे, आईटी वाले हो तो आईटी वाला कुछ सिखाएंगे, सात दिन। अभी स्ट्रक्चर समझ लो क्या होता है। जो आप यहाँ पे ये जो सिखा रहे हो ना, ये वाला, इसको बोलते हैं लेवल जीरो। क्या बोलते हैं? लेवल जीरो, मतलब जहां पे आप फ्री में कुछ देते हो लोगों को। नहीं समझा तो तुरंत पूछ लेना, जहां पे भी कुछ नहीं समझा तुरंत पूछ लेना। कोर्स स्ट्रक्चर सिखा रहा हूं मैं आपको। लेवल जीरो में आप कुछ तो फ्री दोगे लोगों को। क्यों दोगे फ्री? बिकॉज उनको पता होना चाहिए कि आप कैसे सिखाते हो, नंबर वन, आप क्या सिखाते हो, नंबर टू, और वो सीखने से उनको क्या फायदा हो सकता है, number three. Getting my point? तीन चीजें। नंबर वन, आप क्या सिखाते हो, नंबर टू, आप कैसे सिखाते हो, नंबर थ्री, वो सीखने से उनको क्या फायदा होगा। सो एल जीरो में आप ये सिखाओगे, ये होगा कंप्लीटली फ्री। फिर एल वन जो मैंने बोला सात दिन या दस दिन का प्रोग्राम जो होता है, अभी आज आप जो तीन दिन का प्रोग्राम अटेंड कर रहे हो ये क्या है?
Can anyone tell tell me क्या है ये? ये एल वन है। क्या है ये? एल वन है ये। एल ज़ीरो क्या था? आपने मेरा 90 90 मिनट्स का प्रोग्राम अटेंड किया, वेबिनार अटेंड किया, आपको लगा कि यार तीन दिन इस बंदे के साथ अपन इन्वेस्ट करते हैं, कुछ तो होगा अपना। हाँ यस, मैं मेत्रे सर आपको कुछ पूछना है?
सर इधर क्या सिखाते हैं कैसे सिखाते हैं और तीसरा क्या बोला सर?
वो सीखने से उनको क्या फायदा होगा?
सीख कर।
हाँ, वो सीख कर उनको क्या फायदा होगा? जैसे मैंने आपको बोला कि डिजिटल कोच अगर आप बनते हो तो आपको क्या फायदा है कि आपको टाइम फ्रीडम, मनी फ्रीडम रहेगा, आप कहीं से भी काम कर सकते हो। अभी मैं आज यहाँ पे हूँ, शायद मैं 11 तारीख को नासिक में रहने वाला हूँ, सुबह मैं जाने वाला हूँ नासिक, तो मैं 11 तारीख का प्रोग्राम आपका नासिक से लूंगा, हो सकता है ऐसा अगर मैं गया तो। फिर मुझे घर पे रहना जरूरी है क्या? नहीं, मेरा एक लैपटॉप ले लिया, चला गया मैं नासिक सुबह, और शाम को आपका प्रोग्राम ले लूंगा वहां से। This is how it works. So मैंने क्या सीख, क्या बोला आपको कि मैं क्या सिखाऊंगा, कैसे सिखाऊंगा और ये सीखकर आपको क्या फायदा होगा, तो फ्री में हम ये बताएंगे। उसके बाद हम उनको पिच करेंगे लेवल वन, जो कि मैंने आपको अभी ये लेवल वन आप सीख रहे हो तीन दिन मेरे साथ, तो मैंने मेरा प्रोग्राम है थ्री डेज का, आप रख सकते हो इसे सेवन डेज या टेन डेज। क्यों? क्योंकि आपने फ्री प्रोग्राम ही दो दिन का लिया, तो इसलिए आप उसको फाइव डेज, सेवन डेज या टेन डेज रखोगे। इसका आप मिनिमल फीस चार्ज करोगे नाइन नाइन्टी नाइन या चौदह सौ निन्यानवे, ऐसा कुछ, ठीक है, या उन्नीस सौ निन्यानवे भी ले सकते हो, डिपेंडिंग अपॉन your product, ठीक है। अभी इसके बाद होता है एल टू। एल टू का मतलब क्या है समझ लो। अभी तीन दिन या पांच दिन वो लोग आपके साथ रहे, उनको समझा कि यार बहुत अच्छा सिखाता है ये इंसान, बहुत परफेक्टली मुझे समझ रहा है, मैं अगर इसके साथ रहूंगा तो अभी मेरा हंड्रेड परसेंट कुछ ना कुछ होगा, ये उनको विश्वास हो गया उस तीन पांच दिन के अंदर। तो अब आप उन्हें बताओगे आपका थ्री मंथ्स या फिर सिक्स मंथ या फिर वन मंथ का जो भी प्रोग्राम होगा वो, ये क्या है, ये ट्रांसफॉर्मेशन प्रोग्राम बोलते हैं इसे। इसे क्या बोलते हैं? ट्रांसफॉर्मेशन प्रोग्राम, जहां पे आप उन्हें सिर्फ सिखा नहीं रहे हो बल्कि रिजल्ट ला के देने वाले हो। गेटिंग my point? समझो अभी इसको थोड़ा अलग तरीके से समझते हैं। कोई एक इंसान है जिसका वेट है 80 केजी, 80 किलो का वजन है किसी एक इंसान का, और वो बहुत टाइम से चाहता है कि सर मेरा वजन कम हो जाए। उसने जिम लगाया, उसने डाइट किया, उसने बहुत कुछ किया, लेकिन कुछ नहीं हो रहा है। अभी एग्जाम्पल, एक राजेश नाम का इंसान लेके आता है एक कोर्स, एक फ्री कोर्स कि 90 मिनट्स मेरा वेबिनार अटेंड करो, मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे वजन को घटाते हैं।
अभी ये जो इंसान है जिसका एज एटी के जी है, ये जाके उस वेबिनार में बैठ जाता है और सुनता है और राजेश बताता है कि देखो हमने ढिमका का इसका किया, इसका इतना किया, उसका उतना किया। फिर इसको लगता है कि यार चलो ट्राई करते हैं। फिर वो बोलता है राजेश कि पाँच दिन का हमारा हेल्थ मैनेजमेंट, वेट मैनेजमेंट का कोर्स आप ज्वाइन करो। कितने दिन का? पाँच दिन का हमारा वेट मैनेजमेंट कोर्स ज्वाइन करो। फिर ये इंसान ज्वाइन कर लेता है उसका कोर्स। अभी पाँच दिन में इसका वजन कम होगा क्या? Yes no, please type in the chat box. वजन कम होगा क्या? नहीं होगा डेफिनेटली। लेकिन क्या पाँच दिन में इसको ये समझेगा कि यार हाँ ये अगर मैं फॉलो करूँगा तो मेरा वजन कम हो सकता है आने वाले एक महीने में? क्या ये क्लैरिटी आएगी उसको? Yes no in the chat box. अगर आपको लगता है कि हाँ आएगी, ये क्लैरिटी आ सकती है यार, क्योंकि वो रोज उठेगा, क्योंकि उसने पैसे भरे अभी, तो अभी वो रोज उठेगा, रोज फॉलो करेगा। वो बोलेगा कि आ, आप तीन लीटर पानी पियो रोज, तो रोज पिएगा। बोलेगा सुबह शहद, पानी में शहद डाल के नींबू डाल के पियो तो पिएगा। ये सब कुछ करेगा वो पाँच दिन। फिर उसको अच्छा लगेगा, अरे ये तो हो रहा है यार, अच्छा है। फिर वो पाँचवें दिन क्या बोलेगा, देखो अभी अगर आपको मेरे साथ रहना है तो आप तीस दिन का मेरा एक प्रोग्राम लो, जहाँ पे मैं आपको गारंटीड बोलता हूँ कि कम से कम तीन से चार किलो वजन आपका कम करूँगा। अभी ये जो इंसान है जिसका एटी किलो वेट है, क्या सोचेगा ये अभी कि यार इतने साल हो गए मैं कोशिश कर रहा हूँ, कुछ हुआ तो नहीं मेरे से, चलो एक महीना ट्राई करके देखता हूँ और, and that time he will pay. क्या लगता है आपको? सब नहीं करेंगे, सब पे नहीं करेंगे, लेकिन जो आपके सामने पचास सौ लोग बैठे होते हैं उनमें से टेन परसेंट लोग बोलते हैं कि चलो यार लेट्स ट्राई इट, एक बार करके देखते हैं, हमने सब कुछ कर लिया, लेट्स ट्राई. कितने लोगों को लगता है कि ऐसा हो सकता है? कितने लोगों को लगता है ऐसा हो सकता है? समझो अभी इस बात को ध्यान से, इसको बोलते हैं लेवल टू, है ना। आप वहाँ से कुछ करो मत उसको, स्क्रीन को, है ना, वो कम ज्यादा आपको नहीं दिखा तो मुझे बोलो, मैं आपको ये कर देता हूँ, है ना, ऊपर नीचे कर चाहिए तो ठीक है। अभी देखो एल टू बनाया इसने कि जहाँ पे वो थ्री मंथ या सिक्स मंथ का प्रोग्राम देगा, आप दोगे उन्हें, जिसको हम ट्रांसफॉर्मेशन चैलेंज बोलते हैं, जहाँ पे आप रिजल्ट ला के दोगे उनको। अभी जैसे विश्वास सर बोल रहे हैं कि मैं रेकी सिखाऊँगा, तो विश्वास सर उसके उसको बोलेंगे कि मैं हीलिंग करूँगा, आपको भी हीलिंग सिखाऊँगा और वहाँ से रिजल्ट आएँगे आपको, गारंटीड। इसको बोलते हैं एल टू, समझे आप? इसका प्राइस कितना होता है या हो सकता है और इसका ड्यूरेशन कितना होता है। ड्यूरेशन मैंने बोला थ्री टू सिक्स मंथ रहेगा और प्राइसिंग डिपेंड करेगा आपके एक्सपीरियंस के ऊपर और आपके रिजल्ट के ऊपर। आपने अगर पहले काम किया है तो आप प्राइसिंग अच्छा भी रख सकते हो। अगर आप नए कोच हो, एकदम नए, मेरे जो नए कोच होते हैं ना, वो कम से कम चार्ज करते हैं इसका दस हजार से लेकर तो पच्चीस हजार तक।
एक इंसान को। सो मैं रिकमेंड करता हूँ कि आप दस हज़ार ही चार्ज करो, ठीक है, कोई बात नहीं। अगर दस हज़ार से भी एल टू के लिए आपको फॉर एग्जाम्पल पाँच लोग मिल जाते हैं और यहाँ पे चौदह सौ निन्यानवे में आपको समझो बीस लोग या तीस लोग मिल जाते हैं, तो भी आपको लाख रुपए आराम से कर सकते हो आप। अभी सिर्फ क्या है, बहुत सारे लोग क्या गलती करते हैं ये भी बोल देता हूँ मैं। मेरे पास ऐसे भी लोग हैं जिन्होंने एक महीने में एक लाख किया, एक महीने के अंदर किया, लेकिन उसके बाद है ना उन्होंने ये कंटिन्यू नहीं किया प्रोसेस। उनको क्या लगा बस एक बार एक लाख हो गए बस हो गए। ऐसा नहीं होता है। तीन साल हो गए मैं हर सैटरडे संडे प्रोग्राम करता हूँ। अरे काम है यार, वो तो करना पड़ेगा ना आपको। सागर को पूछो आप, सागर मेरे बहुत पुराने स्टूडेंट है, सागर जगताप जी। कितने मेरे प्रोग्राम होते हैं, कितने बार मैसेज आता है आपको, हर सैटरडे संडे मेरे प्रोग्राम होते ही है। चाहे कोई मेरे साथ जुड़े ना जुड़े, मेरा काम है वो मुझे करना है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। सो यहाँ पे अगर टेन थाउजेंड से भी पांच लोग आपको मिल जाते हैं तो भी it's enough to make fifty thousand rupees a month. ये एक महीने का प्रोसेस है पूरा, ठीक है। अभी इसके बाद होता है एल थ्री, इसको बोलते हैं स्ट्रक्चर। हाँ, कोर्स का स्ट्रक्चर है ये, समझो इसको। इसके बाद होता है एल थ्री। फिर ये सीख के तीन महीने छह महीने सीख के भी बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि सर हमने सीखा, अभी अच्छा काम करना शुरू करते हैं, पैसे कमाना शुरू भी करते हैं। बहुत सारे लोग हैं जो ये मेरा कोर्स करके पैसे कमा रहे हैं, लेकिन वो बोलते हैं कि सर हमें है ना कभी कभी कुछ प्रॉब्लम आते हैं, तो उसके लिए क्या करें हम? तो इनको देते हैं हम पर्सनल कोचिंग। अभी उसी इंसान को, वो जो राजेश के पास आया था ना, उसको हम कंटिन्यू करते हैं, ध्यान से सुनना। वो आया, उसने एक महीने का कोर्स ज्वाइन किया राजेश का, और राजेश ने उसका तीन किलो वजन कम किया। कितना? तीन किलो। फिर उसको लगा अरे यार इतने टाइम से मैं कोशिश कर रहा हुआ नहीं, राजेश सर के साथ तो मेरा तीन किलो वजन कम हो गया। फिर वो राजेश सर को बोलता है, राजेश सर मुझे अगर आपके साथ छह महीने के लिए जुड़ना है और तो क्या करूं मैं, और आप मुझे कुछ ऐसा गाइड करो कि तीन तीन किलो नहीं मेरा पांच किलो कम होना चाहिए हर महीने। फिर राजेश क्या बोलता है कि भाई देख मेरे पर्सनल कोचिंग में आ जा, मैं तुझे रोज सुबह उठाऊंगा। तो जब पर्सनल कोचिंग में वो आता है तो राजेश उसको बोलता है मेरा पर्सनल कोचिंग का फीस है वन लाख रुपीस और मोर। इतना ले रहे हैं लोग हाँ आज पर्सनल कोचिंग का, मैं खुद लेता हूँ इतना, ठीक है, मैं मैं खुद इतना पैसा लेता हूँ लोगों से पर्सनल कोचिंग करने का, ठीक है। सो एक लाख रुपए से लेकर तो छः लाख आठ लाख तक लोग चार्ज करते हैं पर्सनल कोचिंग के लिए। अभी पर्सनल कोचिंग और ये जो तीन महीने का कोचिंग है, छह महीने का कोचिंग है, इसमें क्या फर्क है समझो जरा ध्यान से। Why people charge one lakh to six lakh eight lakh rupees?
जैसे किसी के बिजनेस को बिजनेस कोचिंग करता है तो साल के आठ लाख रुपए लेता है ना, छह लाख। मैं कितने, मेरे पास तीन डॉक्टर है, तीनों डॉक्टर से मैं छह लाख रुपए आठ लाख रुपए लेता हूँ पूरे साल के बिजनेस कोचिंग के लिए, पूरे साल का, कि साल भर आपका बिजनेस कैसे ग्रो होगा, क्या क्या उसमें स्ट्रेटजीज हम लगाएंगे इसके लिए, ठीक है। सो ये एक साल का होता है कमिटमेंट कम से कम पर्सनल कोचिंग में एक साल, या कुछ लोग छह महीने भी करते हैं, लेकिन मेरा जो पैटर्न है मैं एक साल का करता हूँ। तो यहाँ पे एक साल के लिए अगर कोई एक लाख रुपए दे रहा है तो मतलब वो कितना दे रहा है, सात हजार रुपये या आठ हजार रुपये महीने का, राइट। और अगर वो इसके अगेंस्ट में महीने को पचास या साठ हजार रुपये अर्निंग करता है तो क्या सात आठ हजार रुपये देना वर्थ है उसके लिए? यस नो, वर्थ है। सो ये होता है अगर आपके साथ सीख कर, अभी हर बार पैसे की बात नहीं होती, कभी कभी ऐसे होता है कि मेरे लाइफ में है ना बहुत खतरनाक प्रॉब्लम है और मैं चाहता हूं कि यार भैया कितने भी पैसे ले लो लेकिन ये प्रॉब्लम सॉल्व करो मेरा, तो वहां पे पैसे की बात होगी क्या? वहां पे बात क्या होगी? वो प्रॉब्लम को सॉल्व करने की बात होगी। Getting my point? Yes no in the chat box everybody. Okay, so this is what is the structure of course. तो इस तरह से आपको स्ट्रक्चर बनाना होता है। पहले आपको लेवल जीरो का एक फ्री प्रोग्राम बनाना होगा, फिर आपको लेवल वन का three days, five days, six days का प्रोग्राम बनाना होगा, जिसका प्राइस होगा नौ सौ निन्यानवे से वन फोर नाइन नाइन। ये देखो, ये जो स्ट्रक्चर है ना आपके दूसरे, ये जो बुक है इसमें दिया है। दूसरा बुक जो है कोर्स क्रिएशन पीडीएफ, उसको खोलो और उसमें अगर देखोगे आप तो यहाँ पे स्ट्रक्चर दिया है आपको। तीसरे पन्ने पे देखो आपको intermediate level thirty to sixty days, advance level ninety days, personal coaching six month to one year दिया है ना आपको, वहाँ पे चार्जेस भी दिए हैं आपको, ठीक है। तो उसको जरा ध्यान से पढ़ोगे तो ध्यान आएगा जाए, आपको समझ जाएगा। अभी यहाँ पे किसी को कुछ पूछना है क्या? यस, पूछना है तो पूछो। चलो अपन क्वेश्चन आंसर लेते हैं अभी पाँच दस मिनट के लिए। और मैं सबको ये भी पूछूंगा कि आपके कौन से कौन से टॉपिक्स है, कोई क्वेश्चन है आपको? यस,
सर टॉपिक नहीं रहा तो क्या करेंगे?
सॉरी,
कोई टॉपिक ही नहीं रहा तो क्या करेंगे?
हाँ, तो उसके लिए पहले जो एक्सरसाइज दिया था मैंने आधे घंटे में, उसको आप नहीं थे, तो आप वो रिकॉर्डिंग देख के एक्सरसाइज करना आज रात को, तो आपको टॉपिक क्लियर हो जाएगा, ठीक है।
हाँ। अच्छा। और सर वो बुक भी नहीं है तो अभी अ, फिर
तो प्रिंट आउट निकाल लेना ना आप उसकी,
अ, यानी कैसा?
मैंने भेजा है आपको ग्रुप में।
पीडीएफ पीडीएफ में है क्या?
हाँ वही है वो, उसका प्रिंट आउट निकाल लेना आप, ठीक है।
ठीक है सर, thank you.
हाँ मेहत्रे सर, काय प्रश्न आहे तुमचा?
सर माझा प्रश्न असा होता की ते तुम्ही वेबिनारचे जे झिरो लेवलचं आहे ना सर तिथं आपल्याला कुठल्या तरी एक एक्झाम्पल देऊन देऊन तुम्ही जरा सांगितलं ना सर लक्षात येईल.
हम्म।
म्हणजे कोर्स म्हणजे वेबिनारमध्ये आपण पहिल्यांदा सुरुवातीला काय बोलावं आणि मिडल पार्टला काय बोलावं शेवटला पार्टला काय बोलावं म्हणजे आहे का sir?
हाँ ते आपलं उद्या आहे, उद्या आहे ते हाँ।
Okay sir okay.
सी क्या बोलना है आपको वेबिनार में, आपको 90 मिनट्स के सेशन में क्या बोलना है, आपको तीन दिन के सेशन में क्या बोलना है, उसका स्ट्रक्चर कैसे बनाना है, ये सब सीखने वाले हैं हम कल, don't worry.
हाँ सर.
Okay.
Okay sir okay okay sir.
हाँ Yes, और कुछ सवाल है आपका? अच्छा, आपका टॉपिक क्या है वो बताइए Mhetri ji, topic, what is your topic आज के लिए?
Money mindset mastery.
अच्छा, तो आप क्या सिखाएँगे लोगों को कि मनी माइंडसेट कैसे बनाए या पैसा ज्यादा कैसे कमाए, ये क्या सिखाएँगे? क्या
वही ना सर सबसे पहले माइंडसेट के ऊपर बात करेंगे। इंसान जो भी अपने
सिखाएँगे? क्या आउटपुट क्या है वो बोलो, आउटपुट क्या मिलेगा? मैंने आपका कोर्स किया मनी माइंडसेट मास्टरी, मुझे क्या फायदा होगा?
हाँ सर। आपको सर पैसा किस तरह से हम हमारे पास पैसा नहीं आता है तो उसका मेन मुद्दा क्या है माइंडसेट हमारा नहीं होता है इसलिए हमारे पास पैसा नहीं आता है।
हम्म। हम्म।
और दूसरी बात पैसा हमारे पास आता है तो हमारे पास ज्यादा देर रुकता भी नहीं तो किस लिए नहीं रुकता है उसके लिए कुछ हमारे लिमिटिंग बिलीफ्स होते हैं जिसके कारण हमारे पास वो नहीं रुकता है।
हम्म।
अगर ओवरऑल हाँ सर।
हाँ, तो आप सिंपल सिंपल आप ये सिखा रहे हो कि आप ज्यादा पैसे आपके पास कैसे अट्रैक्ट करेंगे और उस पैसे को आप सही से कैसे संभालेंगे।
हाँ सर। हाँ सर।
क्लियर?
हाँ सर।
हाँ, तो ये सिखाने वाले हो आप। तो आपको बोलना है ये कि मनी माइंडसेट मास्टरी इस प्रोग्राम में हम आपको ये सिखाएँगे कि आपके पास ज्यादा पैसे कैसे अट्रैक्ट करेंगे आप और उन पैसों को आप अच्छी तरीके से कैसे संभालेंगे, राइट, एक्स्ट्रा खर्चे नहीं करेंगे वगैरह वगैरह।
हाँ सर। यस
तो आप कितने दिन का ये प्रोग्राम बनाना बनाने की सोच रहे हो?
मैं अभी सर बताए ना सर आप पंद्रह दिन का या ये सात सात दिन का उनको कोर्स देंगे उसके अंदर उनको सात दिन हम हाँ।
हाँ, सेवन डेज बहुत हो गया, सात दिन ठीक है।
हाँ सेवन डे के अंदर उनको डेली एक घंटा उसके ऊपर हम उनको बात करेंगे।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली हाँ।
और और उनको जो सिखाना है ना सर उसका एक स्ट्रक्चर हमको समझ में आ गया ना सर हम बेहतर तरीके से कर पाएँगे सर उसको।
हम्म। ठीक है, ओके, चलो, ओके, ठीक है, समझ गया। उसके बाद सागर जी, आपका क्या टॉपिक है? What is your topic?
मेरे पास दो टॉपिक है।
हाँ।
एक है अपना जो मैं जिसमें करियर है अभी लिनक्स एडमिन मतलब IT वाला, और दूसरा है एक शेयर मार्केट के रिलेटेड, तो इंडियन मार्केट या तो फॉरेक्स मार्केट।
हाँ। हम्म। सो कौन सा एक टॉपिक को आप फोकस कर रहे हो इन तीन दिन के लिए?
मैं फॉरेक्स के लिए ज़्यादा फोकस कर रहा
ठीक है, गुड, ओके, गुड है। सो फॉरेक्स यानी अगेन वही हो गया कि आप लोगों को ये सिखाओगे कि ज्यादा पैसे कैसे कमा सकते हैं, ठीक है, यूजिंग फॉरेक्स।
हूँ। यस।
ठीक है, नेक्स्ट मीरा जी, आपका कौन सा टॉपिक है?
यस।
सर अ, मेरा जो टॉपिक है वो केक बेकिंग का टॉपिक है जो कि वर्किंग वुमन जो है या हाउस वाइफ जो है अ, वो पैसे कैसे कमाना कमा सकते हैं घर से बिजनेस शुरू करके।
हम्म।
तो उनके लिए ये कोर्स के कुछ अ, यानी कि डिटेल्स भी अवेलेबल है मेरे पास जो मैंने बनाए हैं खुद जो कि मैंने ऑफलाइन क्लासेस लिए हैं इस बेस पर।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैं अ, ये टॉपिक लेना चाहती हूँ।
हम्म।
इसके बाद जो है मैं मोटिवेशन या सॉफ्ट स्किल्स इस तरह के टॉपिक लेना चाहती हूँ सर।
अच्छा, तो आप महिलाओं को ये सिखाओगे कि आप अगर घर पे है और आपको अगर घर पे बैठे बैठे कुछ अर्न करना है तो आप केक मेकिंग सीख जाओ।
हाँ। यस।
केक मेकिंग अगर आप सीखोगे तो मैं आपको सिखाऊँगा कि कैसे उसको केक मेकिंग पहले पहले लेवल में आप क्या सिखाओगे कि केक कैसे बनाते हैं, उसको कितने प्राइस पॉइंट पे सेल कर सकते हो और वो कैसे उसका मार्केटिंग करोगे।
Yes sir.
जैसे कोई अगर पुणे में रहता है, पुणे के एक स्पेसिफिक एरिया में, फॉर एग्जांपल शिवाजी नगर में रहता है, सो वो अगर केक बनाता है घर पे तो वो शिवाजी नगर में कैसे बेचेगा केक?
यस।
बोलो जरा आप, बोलो बोलो कैसे बेचेगा?
सर हमारे सर जैसे कि अ, अगर शिवाजी नगर तक हमें केक को बेचना है।
हम्म।
ओके। तो हाँ।
कैसे बेचेंगे?
ओके।
ठीक है, अगर आपके पास अभी आंसर नहीं है तो इसका आंसर निकालो आज रात।
ओके हाँ।
का तुम्हाला काय वाटते? बाकी लोग, बाकी लोगों बोलो जरा, कैसे बेचेंगे?
कुरिअरद्वारे वगैरे असं अ,
कुरियर के नहीं नहीं, कैसे बेचेंगे? मेहत्रे सर आप बोलो। यही सीखना है हमें तीन दिन में, बना तो लिया, सेल कैसे करेंगे?
शिवाजी नगर की एरिया सर फेसबुक ऐड के अंदर शिवाजी नगर की एरिया को कवर करेंगे और उस हम ऐड जो लगाने वाले हैं उसी एरिया के अंदर वो ऐड दिखना चाहिए उन्हीं लोगों को जो फेसबुक के ऊपर रहते हैं ना सर।
हम्म।
शिवाजी एरिया को हम कवर करेंगे
हम्म।
और वहां पर हमारा ऐड दिखाएंगे और वो लोग हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में आएंगे और उनको वेबिनार के थ्रू हम इसको सिखा सकते हैं।
केक बेचे वेबिनार के थ्रू कैसे केक बेचेंगे सर आप? अभी देखो कि आपका बर्थडे है सर अगस्त महीने में, मेरा है नवंबर में, किसी का होगा, तो कैसे बेचेंगे हम?
नहीं नहीं सर, वो
हम जिसको हम केक बेच रहे हैं उसका बर्थडे भी तो आना चाहिए ना उस महीने में।
कस्टमर को बेचना बोल रहे हैं सर आप।
हम्म, कस्टमर को बेचना है हमें।
मुझे लगा कि सर वो कोर्स किसको किस तरह से दिखाए।
कोर्स तो ठीक है, कोर्स तो बेच दिया इन्होंने, समझो इन्होंने मेहत्रे सर को सिखाया कि केक कैसे बनाते हैं, लेकिन मेहत्रे सर अभी बोल रहे हैं कि सर मैडम आपने मुझे ये तो सिखा दिया कि केक कैसे बनाते हैं, अभी बेचू किसको मैं ये केक?
हाँ सर। हाँ।
अभी इसके लिए सुनो, दो मिनट में आइडिया देता हूँ।
हाँ सर। हाँ, जिनका बर्थडे है, जिनका एनिवर्सरी है, ऐसा कुछ लोगों के डेटा को हम कलेक्ट करेंगे सर।
कैसे?
और फेसबुक के जरिए सर हम वहाँ पे ले सकते हैं ना सर।
हम्म हाँ ठीक है।
वहाँ से हम डेटा कलेक्ट करके उनको ईमेल के जरिए व्हाट्सएप के जरिए।
हम्म ठीक है, कुछ हद तक सही हो आप। अभी मैं एक आइडिया देता हूँ, ध्यान से सुनना, ये आइडिया सबके लिए लागू हो सकती है, इसीलिए हम बोलते हैं कि सोचो, सोचना बहुत इंपॉर्टेंट है, सिर्फ सीखना नहीं है, सोचना भी है। आपके आसपास पाँच किलोमीटर के आसपास, पाँच किलोमीटर में, आपके आसपास पाँच किलोमीटर में जितने भी बड़े स्टोर्स है, मेडिकल स्टोर्स है या कुछ ऐसे स्टोर्स है जिनके साथ आपका रिलेशन अच्छा है, जहाँ पे आप रोज जाते हो, एक ए फोर साइज का एक ये बनाओ, क्या बोलते हैं उसको, प्रिंट आउट, और वहां पे लिखो कि केक अवेलेबल हाफ के जी इतने रुपए में, वन के जी इतने रुपए में। अगर मार्केट हाफ के जी बेच रहा है दो सौ में तो आप बेचो डेढ़ सौ में। एक किलो अगर मार्केट बेच रहा है चार सौ में तो आप बेचो तीन सौ में। और जो भी लोग आपके पास आ रहे हैं फोन करके और केक लेके जा रहे हैं, उनको छोड़ो मत, उनका डेटा कलेक्ट करते जाओ। ऐसे करते करते अगर सौ लोगों को आपने केक बेचा विदाउट फेसबुक ऐड, हाँ विदाउट फेसबुक ऐड, सौ लोगों को अगर आपने ऐसा केक बेचा तो उन सौ लोगों को हर बार जब भी होली आए, दशहरा आए, दिवाली आए, मैसेज करते रहना, उनको एक ग्रुप में ऐड करना कि मैं आपको मैडम सर आपको एक ग्रुप में ऐड करूँ क्या, वहाँ पे मेरे नए नए प्रोडक्ट्स मैं डालती हूँ, आपको ऐड करूँ क्या, तो वो हाँ ही बोलेंगे, तो हाँ कर, तो ऐड करना। जब भी नया कोई केक बनाते उस ग्रुप में डालना। तो क्या होगा, अगर सागर ने मेरे से केक खरीदा अगस्त महीने में, क्योंकि उनका मम्मी का बर्थडे है, फिर सागर ने एक केक खरीदा और भूल गए सागर, नेक्स्ट टाइम अगर उनके घर में कोई बर्थडे है तो जहां पे होगा सागर वहां से ऑर्डर करेगा। लेकिन अगर सागर मेरे ग्रुप में है और हर दिन मेरे नए पोस्ट देखता है, या फिर मैं एजुकेट करते रहता हूँ सागर को, सागर मेरा कस्टमर है, सुनो अभी ध्यान से, हाँ, बहुत इंपॉर्टेंट है। सागर ने मेरा केक खरीदा, सागर मेरा कस्टमर है, लेकिन मैं सागर को हर रोज ऐसे मैसेज भेजता हूँ कि अगर आप ब्लैकबेरी ये केक बनाना चाहते हो तो ये केक हेल्थ के लिए ऐसा होता है वैसा होता है। तो ये क्या कर रहा हूँ मैं, सागर को एजुकेट कर रहा हूँ। So next time when Sagar wants a cake, तो वो क्या करेगा सबसे पहले, अरे यार वो किसी का बर्थडे का नंबर है यार, वो मैसेज करते रहता, ढूंढो उसको ही बोलता हूँ मैं। This is what is the selling और this is what is the marketing you should know. यहाँ पे फेसबुक की जरूरत है क्या? नहीं। ये आपके ऑर्गेनिक डेटा ये बढ़ता जाएगा और ये ट्रस्टेड डेटा है, ये लोग कहीं नहीं जाएंगे। फिर छह महीने बाद अगर आप मार्केट रेट से भी बेचना शुरू करेंगे तो भी लोग आपसे ही लेंगे, और आपको क्वालिटी प्रोडक्ट डिलीवर करना है, that's all. तो मीरा मैडम को अभी ये सिखाना है उनके स्टूडेंट को कि केक कैसे बनाते हैं और केक बनने के बाद उसका मार्केटिंग और सेलिंग कैसे करेंगे। ये हो गई एक स्ट्रेटजी। ऐसे मेरे पास दस स्ट्रेटजी है अभी के अभी, लेकिन मैं अभी उस पर टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, क्योंकि मेरे एक दोस्त है जो केक बनाती है और उसको मैंने सिखाया कैसे करना है। उसका एक बॉक्स आता है केक का, वो सौ बॉक्स आप प्रिंट कर लो अपने नाम से, उस पर नाम डाल दो, नंबर डाल दो, और कुछ एक्स्ट्रा देने की आदत डालो लोगों को। उसने केक मांगा ना, सिर्फ केक मत दो, उसके साथ कुछ तो भी फ्री दे दो। कितना खर्चा होगा आपका, पाँच रुपए दस रुपए जाएँगे, लेकिन वो खुश हो जाएगा कि अरे देखो देखो कितने लोग हैं जिनके घर पे दूध वाला आता था, कभी तो भी दूध वाला कभी तो भी आता था, राइट। वो क्या करता है, ध्यान से देखा क्या आपने? पूरा दूध देने के बाद वो ऐसा ही मजाक मजाक में थोड़ा सा एक्स्ट्रा डालता है। We are waiting for that extra. So हर इंसान की मेंटेलिटी यही है और लोग यही पे क्या बोलते हैं उसको, मार खा जाते हैं। जैसे अपनी सर ने बोला ना, मेत्रे सर ने, कि माइंडसेट, इसी को बोलते हैं माइंडसेट। देना सीखो, जब आप दोगे तब वो सौ गुना होके आएगा। उसने केक मांगा ना, उसके साथ आप चाकू तो हर कोई देता है फ्री, उसके साथ आप एक फ्लावर दे दो या फिर एक कैंडल दे दो या फिर कुछ ऐसा दे दो कि जो उसको अट्रैक्ट करे next time. This is what is the marketing, you know that. यही हमें सीखना है। यस नेक्स्ट अनिकेत जी, आपका कोर्स किस टॉपिक पे है? आवाज नहीं आ रहा आपका। हेलो हेलो,
आवाज आ रही है सर मेरी?
यस यस, बोलो बोलो।
यस तो मेरा कोर्स है ग्राफिक डिजाइनिंग सीखना सिखाना।
Graphic designing,
Yes.
good. Graphic designing का मार्केट भी बहुत बड़ा है। आप मुझे ना अनिकेत जी व्हाट्सएप पे मैसेज करना पर्सनल, मैं आपको एक डिजाइनर है उसका इंस्टाग्राम प्रोफाइल देख भेजता हूँ, वो आप देखो वो प्रोफाइल, और थोड़ा अगर आप खुद पे काम करोगे तीन से छः महीने, मैं बोलता हूँ महीने के चार पाँच लाख करना भी आपके लिए बहुत ईजी है। You can't believe it. आप पूरा ब्रांडिंग बना सकते हो एक कंपनी का, विजिटिंग कार्ड से लेकर तो ये ये सब कर सकते हो ना आप। इसके लिए मार्केट में साठ हजार से अस्सी हजार चार्ज किए जाते हैं। ये होगा नंबर वन आपके लिए। नंबर टू, अगर आपको जो ग्राफिक डिजाइनिंग आता है वो अगर आप बच्चों को सिखाना शुरू कर दो, बच्चों का मतलब एकदम बच्चों को नहीं, पच्चीस तीस साल चालीस साल के लोगों को, कि जिनको एक नया सोर्स चाहिए। आज क्या क्या किसमें करते हो ग्राफिक डिजाइन? इलस्ट्रेटर क्या यूज करते हो आप? Corel Draw.
Corel Draw sir Corel.
Corel Draw is a powerful software और कोई सिखाने वाला नहीं कोरल ड्रॉ। आपको पता होगा, एक आपको पता नहीं होगा, एक साल पहले मैंने जहाँ पे मैं रहता हूँ वहां पे मैंने इतना ढूंढा कि कोई मुझे कोरल ड्रॉ सिखा दे, लेकिन कोई नहीं है सिखाने वाला। और जो ऑफलाइन में जिनको आता है ना वो सिखाते नहीं है, वो बोलते कि यार हमें सिखाने के लिए टाइम नहीं है। उनको नहीं पता कि सिख सिखाने में कितना पैसा है। जो वो मेहनत करके कमा रहे हैं ना, साठ पचास साठ हजार रुपए इसकी पोस्ट बनाओ उसकी पोस्ट बना, वो अगर वो सिखा देंगे तो एक लाख रुपए कमाएंगे।
सो पावरफुल है आपका सब्जेक्ट, वेरी नाइस। आप डिस्कस करेंगे इसके ऊपर, ठीक है, बाद में। मैं आपको एक प्रोफाइल भेजूंगा, मुझे आप हाई भेजो और याद दिलाना कि वो सर प्रोफाइल भेजो। एक लड़की है, उसकी प्रोफाइल भेजूंगा मैं आपको। उसने डिजाइन किए हुए जो ब्रांड्स है वो शार्क टैंक में जा रहे हैं, and she is charging how much you know, मैंने अभी परसों के दिन उसे, she is charging one lakh twenty five thousand rupees for one brand positioning. एक समझो अगर मुझे मेरा विजिटिंग कार्ड बनाना है, लेटर हेड बनाना है, लोगो बनाना है, ये सारा कुछ अगर करना है, she is charging one lakh twenty five thousand rupees for one client. This is what is the potential.
yes sir Yes मतलब तो मेरे ऐसा है कि मुझे ग्राफिक डिजाइनिंग सीखना है। अब मेरा लगभग चार साल का एक्सपीरियंस होगा ये, मैं जो कंपनी में काम करता हूँ लगभग चार चार साल का एक्सपीरियंस होगा ये।
हम्म हम्म हम्म
मैंने ये सॉफ्टवेयर खुद सेल्फ लर्निंग से सीखा है।
हम्म। गुड गुड गुड, वो फिर तो आप और भी पावरफुल हो, क्योंकि मैंने यूट्यूब सेल्फ लर्निंग से सीखा था, तो हमारा एक्सपीरियंस ही अलग रहता है।
यस और वो यस और
गुड। और
यस और जब मैंने ऑफिस में काम करता तब मैं ऑफिस में ज्यादा सीखा ये सॉफ्टवेयर, मेरे अ, हाथ से बहुत सारे काम गए।
हाँ।
तो अब मैं अ, मैं जब ज्वाइन हुआ था तो मैं ग्राफिक डिजाइनर था।
हम्म।
हमारा स्टार्टअप था तीन चार लोगों का। अब हमारी टीम वन हंड्रेड प्लस की टीम है, वन हंड्रेड प्लस।
ओके।
और उसमें टीम लीडर हूँ, मतलब टीम लीडर का काम करता हूँ।
हम्म हम्म हम्म। ओके, क्या नाम है आपके कंपनी का?
मुझे एक्सपीरियंस हो गया मतलब अपस्केल मीडिया है और हमारा प्रोडक्ट है सर, ऐड बनाओ नाम का एप्लीकेशन है हमारा, लाइक कैनवा जैसा हम एप्लीकेशन
हम्म हम्म। हाँ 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 हाँ, क्या नाम है एप्लीकेशन का? ऐड बनाओ।
ऐड बनाओ, yes yes.
Okay, good good good.
तो नगर सिटी में हमारा ऑफिस है। तो तो क्या होता है कि जब बच्चे आते हैं ना सर, इंटरव्यू मैं इंटरव्यू भी कलेक्ट करता हूँ। मैं डेली के अभी तो पाँच छह इंटरव्यू लेता हूँ डेली के।
हम्म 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 हम्म।
तो मुझे क्या लगता है कि अ, ये कोर्स ज्वाइन करते हैं ना बच्चे लोग, तो कुछ सिखाते नहीं, मतलब कुछ तो टूल सिखाते हैं, लेकिन उसका उसके पीछे क्या स्ट्रैटेजी है, कलर कॉम्बिनेशन के पीछे अ, क्या साइकोलॉजी है,
Yes yes. हम्म। Exactly, yes yes yes.
एक मिनट, हाँ, वो सिखाते नहीं है। तो मुझे क्या करना है कि ऐसा ऑनलाइन कोर्स बनाना है कि जो मैं बेसिक चीजें सिखा सकूं, जो अ, सामने वाले को स्टूडेंट को उसका वैल्यू मिल जाए और इजी से सेल्फ अर्निंग भी करे और उसको जॉब के लिए भी उसका अ, क्या बोलते हैं, उसका फायदा हो जाए उसको।
हम्म
तो ऐसा मेरा कुछ तो मोटो है।
हम्म। एग्जैक्टली। Good good vision. और देखो, जैसे कोई भी चीज सीखने के लिए है ना, माइंडसेट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जैसे कि अभी आपने बहुत सारे कोर्सेज भी देखे होंगे ऑनलाइन, इतना डीप में कोई नहीं जाता, ऊपर ऊपर से बोलते ये करो, वीडियो शूट करो वगैरह करो, ये करो, लेकिन उसके पीछे यार सबसे पहले इंपॉर्टेंट है कि क्या कौन से टॉपिक पे करना है उसे, वो तो उसको पता होना चाहिए ना। वैसे ही ये आपकी बात है, अगर आप ग्राफिक डिजाइनिंग सिखा रहे हो तो उसको कलर कॉम्बिनेशन क्या सूट करेगा, क्या नाम डालू, कैसे डालू, ये भी सीखना जरूरी होता है। गुड, आपका अच्छा है, गुड। चलो नेक्स्ट कौन है?
बोलूँ क्या सर एक मिनट?
हाँ, यस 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 प्लीज।
और उसके साथ मैं उनको अ, फिर लाइक मैंने खुद डिजिटल मार्केटिंग का कोर्स किया है, उनको मैं बेसिक कस्टमर कैसे लाने का वो भी सिखा वो भी सिखाना है।
हम्म। हाँ, वो भी सिखा सकते हो, बिल्कुल बिल्कुल। जैसे अभी मैंने मीरा मैडम को बोला कि केक बनाने का, बनाना कैसा है, ये सिखा के फायदा नहीं, बे- वो तो उनके लिए ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन फिर वो बेचेंगे कैसे वो भी पता होना चाहिए ना। मैं आपको सिखा दूँगा कि कोर्स कैसे बनाना है, बना दिया आपने, अभी क्या वो बेचेंगे कैसे, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ग्राफिक डिजाइनिंग सीखने के बाद क्लाइंट कैसे लाएँगे, that is very important. Good.
और अ, मैं वो भी सिखाऊँगा उनको। अ, उसके बाद जो एआई टूल्स है, मतलब चैट जीपीटी जैसा है, कंटेंट के लिए होगा, कुछ इमेज जनरेट के लिए कुछ टूल है, तो वो भी मैं उनको उसमें सिखाऊँगा।
हम्म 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 हम्म
और जो जीमेल वगैरह है तो बेसिक क्या है कि जीमेल बहुत सारे लोग यूज कर रहे हैं, जीमेल या उसके कुछ प्लगइन्स वगैरह है, गूगल फॉर्म है, गूगल शीट है, गूगल प्रेजेंटेशन है, बराबर।
हम्म हम्म हम्म। राइट राइट राइट, हाँ हाँ
तो वो ऐसे भी टूल्स है कि मैं वो भी उनको एडिशनल में वो भी सिखाऊँगा ऐसा।
हाँ, वो बहुत सारे लोगों को पता नहीं है, गूगल फॉर्म भी बनाना नहीं आता बहुत सारे लोगों को, राइट है, राइट, ओके।
यस। यस।
उसके बाद कौन है, विश्वास जी, आपका टॉपिक तो आपने बताया रेकी का, हीलिंग का, राइट, वही करना है आपको। Good, okay. So guys, do you want a break और कंटिन्यू करें? किसी को ब्रेक की जरूरत नहीं होगी तो कंटिन्यू कर सकते हैं हम। अगर ब्रेक चाहिए तो टू मिनट्स का आप ब्रेक ले सकते हो। अभी नौ बज के चौंतीस मिनट हुए हैं, आप छत्तीस मिनट तक वापस आ जाओ, मैं यहीं पे बैठा हूँ, तब तक मैं दूसरे लोगों से बात करूँगा। जिनको ब्रेक लेना है they can switch off their video, take a break and come back. Okay. हाँ, राधा जी, संजय जी और रोहिणी जी, आपसे मैं बात करना चाहूँगा अगर आप अवेलेबल है तो। अगर आपके कोई सवाल है या कुछ पूछना चाहते हो तो पूछो।
सर वही टॉपिक चूज करके फिर मैं बताती हूँ आपको कौन से टॉपिक पर करना है।
हाँ, तो आपको क्या करना है अभी सुन लो। आपको मैंने एक पीडीएफ दिया है ग्रुप में, उस पीडीएफ का प्रिंट आउट निकालना है सबसे पहली बात।
हाँ। हाँ।
नंबर टू, आज का जो रिकॉर्डिंग है वो ग्यारह बजे या साढ़े ग्यारह बजे ग्रुप में आ जाएगा, तो वो रिकॉर्डिंग देख के सारे सवालों के जवाब लिखने हैं, वहीं पे आपको टॉपिक क्लियर हो जाएगा।
हाँ। हाँ। हाँ।
अगर नहीं हुआ टॉपिक क्लियर तो आपको मुझसे बात करना है, so that I can suggest you कि आप कौन से टॉपिक पे काम कर सकते हो।
हम्म। hmm.
ठीक है?
Yes sir, thank you.
हाँ, हाँ, और कल के पहले करना ही है, नहीं तो फिर कल का भी पेंडिंग हो जाएगा आपका, है ना। संजय जी, यस संजय जी आपसे बात कर सकते हैं हम।
नहीं नहीं।
अच्छा, कोई सवाल है किसी को इसके अलावा जो भी आपको मैंने सिखाया या जो भी आपको बताया उसमें आपको कोई सवाल है? ठीक है, संजय जी बोलिए।
हा सर काही टॉपिक चूज नाही केलेलं, तर ते फक्त रेकॉर्डिंग चेक करतो आणि मग ठरवतो. अजून काही ठरवलंच नाही सर आणि काही आहे पण नाही सर शिकवण्यासारखं.
एग्जैक्टली एग्जैक्टली. ओके ओके, आपके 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 पास कोई ऐसा क्लैरिटी नहीं है अभी तक, है ना?
नाही, हा क्लॅरिटी काही नाही आहे.
ठीक है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ओके।
सो गाइज हमने डिसाइड किया था, मैं एक, एक मिनट रुक जाता हूँ, सबको आने देते हैं। हाँ, किसी को कुछ पूछना है और? यस मेहत्रे सर।
सर एक विचारायचं होतं की आपल्याला आता वेल्थवरती मी आता कोर्स क्रिएट करणार आहे, मग त्यामध्ये सर मार्केटच्या डिमांडच्या अनुसार मी दुसरं काय करू शकतो सर आपल्या सजेशन अनुसार?
हम्म। आपका जो टॉपिक है मनी माइंडसेट वाला, उसका बहुत डिमांड है।
आहे क्या सर? ओके सर.
हाँ, डोंट वरी, बहुत डिमांड है। मनी ये नाम आ गया जहाँ पे डिमांड ही डिमांड है उसका। हर किसी को पैसा कमाना है, हर किसी को पैसा बचाना भी है, हर किसी को पैसा बढ़ाना भी है, राइट?
Yes sir.
सो अगर हम ये तीनों में से किसी भी फील्ड में काम कर रहे हैं, पैसा कमाना, पैसा बचाना और पैसा बढ़ाना, तो उसका चलने ही वाला है। सिंपल। सिर्फ आपको क्या है कि आपको एक प्रॉपर स्ट्रक्चर रेडी करना पड़ेगा, so that you can guide people in right way.
हाँ सर, हाँ
तो लोग आ, आ, आएँगे आपके पास। पहले पहले कुछ दिन स्ट्रगल हो सकता है आपको, एक आध महीना, कि कैसे आए, क्योंकि कभी कभी वो राइट ट्यूनिंग नहीं बैठता है।
सर। हाँ सर, हाँ सर,
एक बार वो बैठ गया कि फिर शुरू हो जाएगा।
हाँ सर, बिल्कुल
यस।
सर। मला फक्त तीन गोष्टी असं समजायला सांग, म्हणजे लोकांना समजवण्यासाठी सर, म्हणजे परफेक्टली त्यांना आले आले की काय सांगावं लागेल आणि मिडल पार्टला त्यांना काय सांगावं, मग ते आता सर कुठला तरी आपण व्हिडिओ बघतो, त्यामध्ये पहिलं त्यांचा प्रॉब्लेम सॉल्विंग करतो, प्रॉब्लेम झाल्यावर त्यांचे सोल्युशन, सोल्युशन झाल्यावर त्यांना काय बेनिफिट भेटतं, कुठलाही आपण ॲडव्हर्टाईज बघितलं का तर तेच कॉन्सेप्ट असतं सर.
हम्म.
मग अशा पद्धतीने आपल्याला वेबिनारमध्ये आपण फ्रीमध्ये वेबिनार करतो, त्यामध्ये लोकांना कुठल्या गोष्टी द्यायला पाहिजे, पेड गोष्ट, पेडमध्ये आले की त्यांना काय असं द्यायला पाहिजे, म्हणजे level one, level two, level three असं त्याच्यामधूनच आपल्याला डिवाइड करावं लागेल ना सर. पूर्ण कोर्स तर आपण एकदाच देता येत नाही.
Yes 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 yes. तो याच्यासाठी जो आपका पहला है फ्री वाला कॉन्सेप्ट, उसके लिए हम आपको रेडीमेड पीपीटी देने वाले हैं। वहाँ पे सब कुछ लिखा रहेगा कि आपको फर्स्ट स्लाइड में क्या डालना है, सेकंड में क्या डालना है, थर्ड में क्या डालना है, ऐसा।
हाँ sir.
ठीक है। उसके बाद वो मैं एक्सप्लेन करूँगा आपके साथ कल। ओके, बताऊँगा आपको कि कैसे प्रेजेंटेशन रेडी होता है, सबको बताऊँगा।
Okay sir.
ठीक है। सो 90 मिनट्स का प्रेजेंटेशन कैसे बनता है, 3 डेज का कैसे बनता है, वो आपको सब बताऊँगा कल।
Okay sir.
कल 3 घंटे की क्लास है। ओके, और परसों भी 3 घंटे की क्लास है।
Okay sir, okay okay sir. Okay sir.
सो 3 घंटे में बहुत कुछ सीखने वाले हैं हम। सिर्फ आपको पूरे तैयार रहना है 100% माइंड से, है ना। और ये रिकॉर्डिंग भी आपको मिलने वाला है।
Sir
यस।
पहला सर छह दिन में छह बार मैंने वेबिनार लिया था सर।
हम्म
हैप्पी लाइफ फैमिली में था सर मैं भी।
हम्म हम्म
वहाँ से सर की डंडा लेके पीछे लगने के बाद एक छह बार मैंने ऐसा ही शुरू करके लिया था सर।
हम्म
लेकिन आगे आ, सर क्या हुआ, जरा शिफ्ट हो गया ना सर, वो दूसरा शिवामृत के तरफ गया, तब से हमारा लिंक बाहर जो हम जैसे आप उन्हीं के फैमिली से है ना सर, इसलिए मैं सोचा पूरी तरह से मेरे को यहाँ पर समझ में आएगा।
हम्म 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 हम्म।
घूमा सर बहुत सर, अभी इधर उधर बहुत सर घूमा, लेकिन अभी आपके तरफ से पूरी तरह से ये करना है सर.
अभी देखिए, सबके लिए एक बात बताता हूँ मैं, इंपॉर्टेंट क्या है कि जो भी चीज हम शुरू करें ना, उसमें कंसिस्टेंसी रखना चाहिए।
ऐसा नहीं है कि हम दो बार फेल हुए, तीन बार हुए तो फिर अभी यार कैसे करूँ क्या करूँ। इसीलिए मैं फाइनेंशियल प्लानिंग भी आपको बताता हूँ कि अगर आपके पास दस हजार रुपये है और आपको अगर फेसबुक ऐड करना है तो एकदम दस हजार रुपये मत लगाओ, हजार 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 रुपये दस बार लगाओ या दो दो हजार पाँच बार लगाओ। सो इससे क्या होगा कि आपको समझेगा कि पहले मेरे पास कितने लीड आए, फिर उसमें से कितने लीड कन्वर्ट हुए, अगर नहीं हुए तो दूसरी बार मेरे के पास पैसे लगाने के लिए चाहिए। सबको एक चीज माइंड में क्लियर रखना है, अगर आप लोगों तक पहुंचना चाहते हो तो आपको फेसबुक के ऊपर पैसा खर्चा करना पड़ेगा। आज इस प्रोग्राम में आपको जो छः सात आठ दस लोग दिखे रहे हैं बैठे हुए, इसके लिए more than twenty eight thousand I have spend on the Facebook, अट्ठाईस हजार रुपये, ठीक है। सो क्या होता है, अभी आप आप लोग आए, इसका मतलब बस इतने लोग आए कि अट्ठाईस हजार में नहीं, मेरे पास फ्री वाले लीड्स भी बहुत सारे हैं ना, उनके लिए मैं और प्रोग्राम करूंगा, फिर और प्रोग्राम करूंगा, फिर उनमें से और लोग आएंगे, फिर दूसरी बैच बनेगी, ऐसे होता है। सो हमें ये समझना पड़ेगा, इसको बोलते, इसी को बिजनेस बोलते हैं कि पहले आपको लगाना होता है, फिर कमाना होता है, फिर लगाना होता है, फिर कमा, ऐसे होता है ये। तो ये क्लियर रखो माइंड में, ठीक है। ओके, चलो अभी आगे बढ़ते हैं। I hope सब लोग आ गए, बैक आ गए। यस विश्वास जी, आपको कुछ बोलना है क्या?
अ, सर अगर मैं अपना एक रेकी का कोर्स बनाऊं और वो मेरा अपना खुद का नेचुरोपैथी क्लिनिक है, के लिए भी अगर मैं पेशेंट डाइवर्ट करना चाहता हूँ, उस उसमें से लीड पाना चाहता हूँ तो हो सकता है?
हम्म हम्म यस यस, हो सकता है।
मतलब उसी ऐड में मैं अपना, अगर मैं फेसबुक में कोर्स के लिए ऐड कर रहा हूँ तो उसमें अपना क्लिनिक का भी ऐड हो सकता है क्या साथ में या?
हम्म एग्जैक्टली एग्जैक्टली हो सकता है, एग्जैक्टली। समझो आपने फेसबुक पे ऐड लगाया और नेचुरोपैथी के लिए ऑल ओवर महाराष्ट्र से आपके पास 200 लोग आए आपके ग्रुप में, लेकिन उस 200 में से 15 लोग ऐसे हैं कि जो सतारा के आसपास के हैं, तो आप उसमें या पुणे के हैं, तो आप उसमें मैसेज डाल सकते हो कि अगर किसी को मुझसे वन टू वन मिलना है, फेस टू फेस मिलना है या मेरा ट्रीटमेंट लेना है, तो मेरा क्लिनिक यहाँ पे है सतारा में। या फिर वो जो 200 लोग हैं उनमें से कोई सतारा से जा रहा होगा, आ रहा होगा, तो वो तब लोग आपको विजिट कर सकते हैं। एंड when they visit, या कोई देखो इलाज के लिए लोग राजस्थान तक जाते हैं, कहाँ कहाँ तक जाते हैं यार लोग, पता है मुझे, मुझे पता है। तो जिसको अगर सीरियसली आपके जो थेरेपी है उस पर इंटरेस्ट रहेगा या उसको रिजल्ट दिखने दिखेगा उसमें कि यार जाना चाहिए, तो वो कहीं से भी आएगा आपके पास। सो ये मैटर नहीं करता। जब हमने बुक कोचिंग का सेमिनार लिया था पुणे में, अप्रैल महीने की बात है ये, तो लोग नागपुर से अटेंड करने को आए थे पुणे में।
एक दिन के लिए। सुबह आए वो फ्लाइट से और पूरे दिन का प्रोग्राम अटेंड किया और शाम को चले गए वापस। सो जो सीरियस है, जिसको सच में वो प्रॉब्लम है, तो वो आएगा। सो आप डाल सकते हो, कोई बात नहीं, ठीक है, क्लियर, ओके। सो यानी एक ऐड में आप दो प्रमोशन कर सकते हो, खर्चा करोगे एक, प्रमोशन होंगे दो, ठीक है। चलो अभी आगे बढ़ते हैं। सो नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है, जस्ट अ मिनट, हाँ। सो हमने अभी तक क्या देखा, कोर्स कैसे क्रिएट स्ट्रक्चर देखा, ईटीआर देखा, ऑनलाइन कोर्स हमने क्यों करना चाहिए इसका मैंने आंसर नहीं दिया अभी तक, लेकिन थोड़ा बहुत दिया, थोड़ा बहुत और मैं दूंगा आपको। प्राइस पॉइंट क्या होना चाहिए आपका, लेवल वन का, लेवल ज़ीरो का, लेवल टू का, लेवल थ्री का, ये भी मैंने बता, बताया आपको। कोर्स लॉन्चिंग का प्रोसेस क्या होना चाहिए, ये चीज़ हम ज़रा समझते हैं अभी। How to launch your course, इसको हम समझते हैं। कल हम समझेंगे फेसबुक ऐड आपका, ठीक है। कल हम समझेंगे पीपीटी आपका, ठीक है, वो सारी चीज़ें हम कल समझेंगे। Now understand what is the process of course launch. ये प्रोसेस मैंने थोड़ा सा आपको बताया, लेकिन फिर से एक बार रिपीट करता हूँ, प्रोसेस क्या होता है एग्जैक्टली समझो। सो, कल मैं आपको जो फेसबुक ऐड सिखाऊंगा, एफ बी एड, ओके, वहां से जो लोग आपके व्हाट्सएप ग्रुप में आएंगे और वहां से जो आप फ्री प्रोग्राम, जिसको हम वेबिनार बोलते हैं या वर्कशॉप बोल सकते हैं, लेंगे और वहां पे आप कुछ सेलिंग करेंगे। This is what is the course launching process. कितना है इसमें स्टेप देखो, यह है स्टेप एक, यह है स्टेप टू, यह है स्टेप थ्री और यह है स्टेप फोर, ठीक है। सो स्टेप नंबर वन कि हमको ऐड लगाना सीखना पड़ेगा, जो कि हम कल आपको बताएंगे। और बस इतना नहीं कि मैं आपको सिखाऊंगा, लेकिन मैं आपको है ना कुछ कोर्सेज भी दूंगा जो आपको देखने हैं टाइम निकाल के, ठीक है। और वो वीडियोस, वो कोर्सेस या वो वीडियोस, व्हाइट बोर्ड विजिबल नहीं है, सबको दिख रहा है? विश्वास जी आप जरा देखिए ध्यान से, बाकी लोगों को दिख रहा है ऐसा बोलना है उनका, देखो तो एक बार दिख रहा है कि नहीं। इंपॉर्टेंट ये है गाइज, बार बार मैं वही बता रहा हूँ आपको कि अभी देखो दिख रहा है व्हाइट बोर्ड, स्क्रीन एडजस्ट करो आपका। ये व्हाइट बोर्ड का क्या हुआ पता है क्या, ये जूम ने है ना थोड़ा कुछ तो भी अपग्रेड किया है इसके अंदर, तो ये व्हाइट बोर्ड का बहुत दिक्कत आ रहा है दो तीन दिन से, लेकिन चलो मैं कोशिश करता हूँ। अभी देखो तो
सर दिसतोय, फक्त आपल्याला स्क्रीन आहे ना थोडीशी स्मॉल करायची आहे, त्यामध्ये कव्हर होते.
अभी देखो ये नया दिख रहा है, न्यू न्यू लिखा है मैंने, ये दिख रहा है क्या आपको?
मी बाहेर पडून परत लॉग इन करतो.
हाँ, तसं काहीतरी करा तुम्ही।
बाकी लोगों ने दिसत आहे क्या? क्या दिख रहा है आपको स्क्रीन पे, जरा बताओ तो।
न्यू न्यू दिसता आहे सर.
हम्म।
एफ बी ऍड आहे. त्यानंतर एक मिनिट स्क्रीन एफ बी ऍड नंतर डब्ल्यू ए लिहिले, व्हॉट्सअप लिहिले, वेबिनार आहे, सेलिंग आहे आणि न्यू लिहिलेला आहे.
हाँ हाँ, ओके, हाँ। ये व्हाइट बोर्ड से मैं आज, आज मैं रात को इसका आंसर निकालता हूँ। ये अपग्रेड किया ना वो इसने, जूम ने, तो बहुत दिक्कत दे रहा है ये, लेकिन ठीक है कोई बात नहीं। चलो अभी समझते हैं प्रोसेस। हमने समझा F B ad, WhatsApp group, उसके बाद में आपका वेबिनार और आपका सेलिंग। ये है आपका कोर्स लॉन्चिंग का प्रोसेस। अभी कल अगर आप एफ बी एड सीखेंगे, जब आपका कल एफ बी एड सीखना हो जाएगा तो मैं आपको, आपको एक ग्रुप बनाने को बोलूँगा, ठीक है। उस ग्रुप में हम लोगों को लेकर आएंगे और परसों के दिन यानी मंडे के दिन आप सभी लोग, आप सभी लोग क्या करेंगे, मंडे के दिन एक फ्री प्रोग्राम करेंगे। इस, इतना मैं आपको रेडी करके दूंगा तीन दिनों में, डोंट वरी। सिर्फ आपको इतना तैयारी रखना है कि कल तीन घंटे और परसों तीन घंटे आप बैठेंगे और जो भी प्रॉब्लम आए आप पूछेंगे, ठीक है। Is it clear? Yes no? Clear? चलो चलो आगे बढ़ते हैं अभी। So now will understand, just a minute, just a minute, हाँ। सो अभी मुझे सर ने पूछा कि पीपीटी जो कि हम कल पढ़ने वाले हैं, उसका एक छोटा सा एक ये दे, सिखा देता हूँ आज आपको। कोई भी जब प्रेजेंटेशन आप बनाओगे वो होता है ऐसे, पी एन एस डी, लिखो अपने अपने वर्कबुक में, P N S D. P का मतलब है Pune, P for Pune, N for Nagpur, S for Solapur, S for Singapore और D for Delhi. P for Pune, N for Nagpur, S for Singapore और डी फॉर दिल्ली, ठीक है। तो पी एन एस डी का मतलब क्या है समझो। सबसे पहले हमें बात करना चाहिए प्रॉब्लम के ऊपर कि आपके कस्टमर को क्या प्रॉब्लम है, what are the problem they are facing. आपके सामने जो भी लोग हैं उनको वो क्या प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। नंबर दो, हमें बात करना चाहिए नीड। नीड मतलब वो जो प्रॉब्लम है उनको उसको सॉल्व करने की क्या ज़रूरत है, नीड क्या है उसको सॉल्व करने की। नंबर थ्री जो है वो है एस, एस फॉर सॉल्यूशन, कि इस प्रॉब्लम का अगर उनको, इस प्रॉब्लम को अगर उनको सॉल्व करना है तो उसका सॉल्यूशन क्या है, और अगर उसको सॉल्व कर लेते हैं वो लोग तो कौन से उनके डिज़ायर फुलफिल होंगे, अगर उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर देते हैं तो उसके क्या फ़ायदे होंगे, राइट। ये चार प्रोसेस में आपको प्रेजेंटेशन बनाना होता है किसी भी चीज़ का। अभी मैं एग्जाम्पल देता हूँ एक, है ना, सबने सुना, एक क्या दो एग्जाम्पल देता हूँ मैं, ध्यान से सुनना। अभी मैं एक मिनट के लिए है ना, जस्ट मिनट, हाँ, ओके गाइज, सो अभी ध्यान से देखना, ध्यान से सुनना मैं क्या बोल रहा हूँ, और नहीं समझा तो प्लीज़ पूछ लेना। अभी मैं जो भी बोल रहा हूँ अभी उसको ध्यान से सुनना, और अगर नहीं समझा तो पूछ लेना। सो एग्जाम्पल हम सबसे पहले लेते हैं मीरा मैडम का, और उसके बाद लेंगे हम मेहत्रे सर का, ठीक है। अभी मीरा मैडम क्या सिखाते हैं, मीरा मैडम सिखाते हैं कि केक कैसे बनाए। सो प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम है इसमें कि हर तीन महीने में या दो महीने में घर में किसी ना किसी का बर्थडे होता है। यानी अगर कोई भी फैमिली उठा के देख लो तो कम से कम पांच मेंबर है, चार से पांच मेंबर, यानी साल में पांच बर्थडे आते हैं। एक केक के ऊपर अगर एक इंसान चार सौ या पाँच सौ रुपये, अभी चार सौ पाँच सौ में कुछ नहीं होता, हजार हजार रुपए के केक लाते हैं लोग, ठीक है ना। तो अब हम, हमने कभी भी बात करना है ज्यादा, कम नहीं करना। तीन सौ के केक खरीदते होंगे लोग, लेकिन हमने क्या बोलना, एक हजार के केक खरीदते, खरीदते हैं ना लोग, हम देखते हैं अभी डेढ़ हजार एक हजार के केक खरीदते हैं। सो अगर आप समझो एक हजार का मिनिमम वैल्यू का केक अगर खरीदता है एक इंसान, इंटू फाइव, यानी पाँच हजार रुपये वो खर्चा कर रहा है केक के ऊपर एक साल में घर के लिए, और पांच दोस्तों के लिए भी खरीदता है तो कितना हो गया, दस हजार रुपये वो खर्चा कर रहा है। नंबर वन, ये हो गया प्रॉब्लम। दूसरा प्रॉब्लम क्या है, कि एक कोई महिला है जो घर पे बैठी है और वो चाहती है कि यार मैं कुछ अर्निंग करूँ, चार पाँच छः हज़ार भी हो गए तो भी बहुत है मेरे को, मुझे सेल्फ डिपेंडेंट बनना है, मुझे आत्मनिर्भर बनना है। तो क्या कर सकती है? बच्चे हैं इसलिए बाहर नहीं जा सकती, लेकिन घर के घर में क्या कर सकती है? सो आपको उनको क्या बोलना पड़ेगा कि पहला प्रॉब्लम क्या है कि are you spending ten thousand rupees every year on cake, still you are not getting healthy cakes, still you are not getting fresh cakes. So can you save this ten thousand rupees? क्या आप ये दस हजार रुपये सेव कर सकते हो? कैसे? मैं बोलती हूँ कैसे। ये हो गया number one problem. Number two क्या है? क्या आप एक ऐसी महिला हो, क्या आप एक ऐसे इंसान हो कि जो एक नया बिजनेस ढूंढ रहे हो या कुछ ऐसा ढूंढ रहे हो जिसको आप घर से करके दस पंद्रह हजार रुपये कमा सके? ज्यादा नहीं बोल रहा हूँ मैं, दस पंद्रह हजार रुपये। So I have a solution for you. तो प्रॉब्लम क्या है, क्यों नहीं कमा पा रहे आप? क्योंकि आपको पता नहीं कि आप क्या कर सकते हो, क्योंकि आपको बाहर जाना अलाउड नहीं है, क्योंकि आपके पास ना ज़्यादा नॉलेज है, ना आपको अंग्रेजी आती है और ना आप ज़्यादा पढ़ाई किया है। अभी केक बनाने के लिए पढ़ाई लगती है क्या? नहीं। इंग्लिश आना चाहिए क्या? नहीं। किसी के सामने जाके वीडियो पे बात करना है क्या? नहीं। सिंपल है। सो, आपके पास कोई भी स्किल नहीं है तो भी आप स्किल सीख सकते हो। तो आपने बोला प्रॉब्लम के बारे में बात की। अभी नीड क्या है ये प्रॉब्लम सॉल्व करने की? आपको अगर आत्मनिर्भर बनना है तो आपको स्किल सीखना पड़ेगा। आपको अगर थोड़े से पैसे कमाने हैं तो आपको स्किल सीखना पड़ेगा। आपको अगर आपके फैमिली में या फ्रेंड्स में इसमें आपको रिस्पेक्ट चाहिए तो कुछ ना कुछ स्किल सीखना पड़ेगा, कुछ ना कुछ पैसे कमाने पड़ेंगे। आप अगर चाहते हो कि आपके घर में जितने भी केक आए, आपके फ्रेंड्स के बर्थडे में जितने भी केक्स आए वो सारे हेल्दी रहे, तो आपको सीखना पड़ेगा, राइट? ये आपने बता दिया नीड की जरूरत क्या है। Now what is the solution? I will teach you how to make healthy cakes. I will also teach you कि आप ये हेल्दी केक बना के कैसे सेल करोगे और महीने का दस से पंद्रह हजार कमाओगे। मार्केटिंग कैसे करोगे, सेल्स कैसे करोगे, ये सारा कुछ सिखाऊंगे आपको। नाउ ये अगर आप करोगे तो क्या कर सकते हो? <coughs> सॉरी, अगर ये आप कर लोगे तो क्या कर सकते हो? महीने के अगर आप दस हजार रुपये एक्स्ट्रा कमाते हो इंटू बारह, तो साल का एक लाख बीस हजार रुपये एक्स्ट्रा कमाओगे। एक लाख बीस हजार में राइट डाउन योर गोल्स. क्या नहीं होता आज एक लाख बीस हजार में? आप अगर अपने फैमिली को जाके खुद के तरफ से अगर कहीं बाहर लेकर जाना चाहते हो, आप अपने हस्बैंड के पैसे से जाते हो, I know, क्या आपको नहीं लगता कि कभी आप खुद कुछ करें अपने बच्चों के लिए?
So can you fulfil their dream, their desires by this money, their this one lakh twenty thousand rupees? इसका मतलब यह है कि अगर आप थोड़ा भी पैसा ज्यादा या एक्स्ट्रा अर्न करोगे तो उससे आपकी लाइफस्टाइल बेटर हो सकती है क्या? यस नो? आंसर है यस। आप अभी एक second hand two wheeler use कर रहे हो, समझो आपके पति, क्या आपको लगता है कि आपके पति जब दिन भर काम करने जाते हैं बाहर, सीक्रेटली आप घर पे थोड़ा बहुत केक वगैरह बना के साल भर में अगर एक लाख रुपए या साठ हजार सत्तर हजार जोड़ लोगे, so can you gift him a new two wheeler which can make a huge happiness? Yes और नो? यस और नो? अगर आपके पति अकेले ही अपने बच्चों की स्कूल की फीस भर रहे हैं, can you help him little bit? Can you contribute for that? Can this thing will make a huge happiness in your family? क्या उसको भी कभी ऐसा लगेगा कि यार मैं अकेला ही नहीं दौड़ रहा हूं, मेरे साथ भी कोई है? Are you getting this point? Yes no guys, क्या बोल रहा हूं मैं? ऐसे अगर मैं पिचिंग करूंगा तो क्या महिलाएं मेरे, मैं अगर केक सिखाने लग जाऊं कल से तो कितने लोग आएंगे मेरे प्रोग्राम में? अगर मैं केक सिखाने चालू कर दूं तो मेरे प्रोग्राम में आएंगे कि नहीं लोग?
Yes sir.
सो आपको बोलते आना चाहिए कि क्या बोलना है, आपको उनको ये बताते आना चाहिए कि अगर केक सीखा आपने तो आपकी जिंदगी ही बदल जाएगी, और सच में बदल सकती है। देखो सच में बदल सकती है। आप वो अचार अचार बेच के महिलाएं करोड़ों रुपए कमा रही है यार, पापड़ बेच के कमा रहे हैं। ये जो सारी चीजें हैं ना, it just driven by your mindset and just driven by your dedication, that's all. आप कितना बड़ा देखते हो खुद को, उस पर ये डिपेंड है। छोटी सी शुरुआत क्यों ना हो आपकी। लिज्जत पापड़ की शुरुआत एक छोटे से जगह से हुई थी, आज करोड़ों का ब्रांड है वो। टाइम लगेगा ना, ऑब्वियसली लगेगा, टाइम लगेगा। ऐसा तो नहीं है केक बेचना चालू कर दे और बिल्कुल करोड़पति हो जाएंगे आप, नहीं, टाइम लगेगा। But are you ready to dedicate that time? है ना, लोगों को है ना, एक एक बात मैं कल मेरे एक दोस्त से बात कर रहा था, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है मैं आपको बोलता हूँ। कल हम एक जगह पे गए खाना खाने के लिए, और मैं बात कर रहा था ऐसे कार में जाते वक्त हम बात कर रहे थे कि लोगों को है ना तीस साल किसी के यहाँ काम करना पसंद है, लेकिन तीन साल स्ट्रगल में निकालना पसंद नहीं है।
मैं अगर लोगों को बोलता हूँ ना कि तीन साल अपनी ज़िंदगी के दे दो, तीन महीने अपनी ज़िंदगी के दे दो, छः महीने इस पे काम कर लो, दस चीज़ें छोड़ दो, बंद कर दो वो किसी के शादी में जाना, बंद कर दो किसी के बर्थडे में जाना तीन छः महीने के लिए, भूल जाओ कि संडे आता है, वो नहीं है चाहिए लोगों को। लोगों को हर सैटरडे संडे एंजॉय एंजॉय करना है। तो मैंने कल उसको बोला, गाड़ी में जा रहे थे, ही वॉज ड्राइविंग, एंड मैंने बोला कि देख लोगों को है ना, दूसरों के यहाँ पे तीन तीस साल जॉब करेंगे, लेकिन खुद का धंधा तीन साल स्ट्रगल नहीं करेंगे। ये प्रॉब्लम है, this is what is the problem. तो ये समझना पड़ेगा हमें, और इस पे अगर काम करेंगे ना सो बढ़ेंगे हम आगे, ठीक है। पहले दिन तो खराब ही होते हैं, ठीक है ना, कुछ दिन, कुछ दिन है उसके बाद, ठीक है। नाउ सो ये हो गया मीरा मैडम का example. Now will come to the Mhetre sir का एग्जाम्पल, है ना। अभी बाकी लोगों को अगर एग्जाम्पल चाहिए तो आपको भी दूंगा, don't worry, लेकिन आज नहीं, उस पर कल बात करेंगे। अभी म्हेत्रे सर सिखा रहे मनी माइंडसेट, क्या सीख रहे, सिखा रहे? तो अभी इस पे पीएनएसडी कैसे लगेगा? पीएनएसडी समझो, मनी म्हेत्रे सर को अभी प्रेजेंटेशन बनाना है तो कैसे बनाएंगे? सबसे पहले प्रॉब्लम पे क्या बात करेंगे म्हेत्रे सर? प्रॉब्लम क्या है? लोगों के पास पैसा ही नहीं, ये प्रॉब्लम है। क्यों है ये प्रॉब्लम? तो पहले म्हेत्रे सर उनको समझाएंगे कि पैसा, देखो अभी मैं एक एग्जांपल देता हूँ, पैसा ये माइंडसेट है। आपके पास फोन है क्या? है। कितने हजार का फोन है? सर मेरे पास दस हजार का फोन है। अच्छा, अभी मेरा एक दस हजार का कोर्स खरीद लो। लोग बोलते सर मेरे पास पैसा नहीं है सर, बहुत प्रॉब्लम है सर। ये आपका दस हजार का फोन जो है ना, ये रात को आप खाना खा रहे थे, आपके बच्चे ने उठा के डाल दिया पानी में और वो बंद हो गया। अभी क्या करेंगे? कल सुबह जाके बजाज फाइनेंस पे ले लेंगे पंद्रह हजार का फोन। यस और नो? क्यों ले लिया आपने? पैसा था क्या आपके पास? नहीं, आपने उस पैसे को क्रिएट किया या खड़ा किया। नंबर टू एग्जाम्पल कि अगर कोई चीज आपको करना है, आप सोच रहे हो कि यार मुझे बहुत दिन से कार लेना है, कार लेना है, लेकिन नहीं ले पा रहे हो। आप बोलते हो कि यार पैसे उतना नहीं है मेरे पास, ये नहीं है। कार कितने की है? तीन लाख की कार है। अगर कुछ ऐसी सिचुएशन हुई जहां पे आपको हॉस्पिटल में तीन लाख रुपए भरना है, तो पैसा तो आज भी नहीं है आपके पास, लेकिन आप खड़ा कर लोगे कि नहीं? तो खुद के सपने पूरे करने के लिए पैसा नहीं है हमारे पास, कुछ करने के लिए पैसा नहीं, लेकिन वो खड़ा हो सकता है। इसका मतलब पैसे का प्रॉब्लम कभी नहीं होता इंसान को, प्रॉब्लम होता है प्रायोरिटी का। तो ये आप सिखाएंगे, पहले उनको बोलेंगे कि प्रॉब्लम क्या है। प्रॉब्लम पैसा नहीं है, प्रॉब्लम है हमारा माइंडसेट। हम क्यों होटल में जाते हैं तब हम इधर से देखना शुरू क्यों करते हैं, हम इधर से क्यों नहीं देखते? क्यों हम जब भी कपड़े खरीदने जाते हैं हम सबसे सस्ता वाला क्यों देखते हैं? तो ये सस्ता माइंडसेट हम खुद बना रहे हैं।
आप अगर साल में चार कपड़े लेते हो, I understand कि आप दो हजार पाँच हजार का कपड़ा नहीं ले सकते, लेकिन साल में चार अगर ले रहे हो आप हजार हजार के, तो भी वो चार ही हजार हुआ ना, तो उसमें एक ही लो। समझ रहे हो बात को? ये सिखाओगे, ये बताओगे आप उन्हें पहले प्रॉब्लम में। अभी नीड क्या है इसको सॉल्व करने की? क्योंकि अगर आप ये छोटे माइंडसेट में रहे तो आप छोटा ही सोचते रहेंगे, इसलिए आपको बड़ा सोचना है। बड़ा सोचने के लिए क्या, वो बड़ा होगा क्या कल से ही? नहीं होगा, होगा नहीं, मुझे पता है, कल से नहीं होगा वो, लेकिन सोचोगे तो होगा वो कभी ना कभी। अगर सोचोगे नहीं तो। किसी ने तो भी ये सोचा कि मैं नौ दस ग्यारह का ये सागर सर का प्रोग्राम अटेंड करता हूँ यार, जाने दो, भर देता हूँ मैं पंद्रह सौ रुपये, तो हुआ ना वो। अगर सोचती नहीं तो। पहले तो नौ सौ रुपये का हमने दिया था ऑफर, नौ सौ निन्यानवे। मेत्रे सर ने सोचा, टाइम लगाया सोचने में, मेत्रे सर को पंद्रह सौ रुपये भरने पड़े, क्योंकि नेक्स्ट वीक हमने वो पंद्रह सौ में सेल किया। अगर और बढ़ाते तो इसको हम दो हजार में सेल कर दे, क्योंकि हमारा लीड कॉस्ट, मैंने आपको बोला ना कि twenty eight thousand I have spend on for this program, right. So need है क्या, जरूरी है क्या ये मनी माइंडसेट बदलने की नीड है क्या हमें? हाँ है। क्यों है? क्योंकि हम प्रॉब्लम में फंसे हैं, हमारे ऊपर कर्जा है और वो कर्जे को हम निपटा ही नहीं पा रहे। एक कर्जा खत्म होता है तो दूसरा आता है। क्यों आ रहा है ये, क्यों आ रहा है ये, समझो क्यों आ रहा है? क्योंकि हम हमारी नीड्स बढ़ाते जा रहे हैं। क्रेडिट कार्ड लिया हमने, जरूरत है क्या क्रेडिट कार्ड की? है क्या जरूरत? ये देखो पहले। मोबाइल हमारे जेब में एक लाख का है, क्या जरूरत है क्या एक लाख की मोबाइल की? किसके लिए लिया वो फोन हमने? खुद के लिए या दूसरों को दिखाने के लिए कि ये देखो मेरे पास एप्पल है, इसलिए लिया आपने? तो जरूरत नहीं है उसकी। फोन तो एप्पल से भी होता है, फोन तो एंड्रॉयड से भी होता है। क्या करना है आपको? फोन लगाना है ना। ये समझाओगे आप उनको कि अननेसेसरी चीजों में आप पैसा खर्चा कर रहे हो। This is what you will tell them in your 90 minutes program. कितने लोग ऐसे हैं जो अननेसेसरी पैसा गंवा रहे हैं? नहीं, उसके बाद है सॉल्यूशन क्या है इसका? तो इसका सॉल्यूशन है हमें राइट आदतें लगानी पड़ेंगी खुद को। राइट आदत क्या है? कोई भी चीज खरीदने से पहले हमें खुद को क्वेश्चन करना चाहिए, क्या अभी इसके मुझे सच में जरूरत है? क्या इसका कोई अल्टरनेटिव अवेलेबल है जो कि कम पैसे में है? इंपॉर्टेंट, क्या ये चीज खरीद कर मैं आगे मेरा बेनिफिट हो सकता है?
क्या बेनिफिट? अभी जब मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, जो लोग स्टार्टिंग में ज्वाइन हुए आठ बजे उनको उनको पता है, मैंने स्टार्टिंग में बताया कि जब मैं इस इंडस्ट्री में आया तो मेरे पास बीस हज़ार रुपये नहीं थे एड्स और वो सारा कुछ करने के लिए। फिर मैंने एक फ्रेंड से लिया, तो वहां पे मैंने क्या सोचा कि आज अगर मैं बीस हजार लगाऊंगा तो शायद मैं कल दो लाख कमाऊंगा। वहां पे अगर मैं छोटा दिमाग यूज करता कि यार नहीं यार बीस हजार तो नहीं है, मैं कहाँ से लगूँ, तो आज मैं शायद वही स्ट्रगल में होता, किसी कंपनी में जॉब कर रहा होता आज भी, आज मर्सिडीज नहीं होती मेरे पास। लेकिन मुझे दिखा कि यार ये रास्ता है अभी निकलने का बाहर। स्ट्रगल हुआ ना, ऐसा नहीं हुआ नहीं स्ट्रगल, बहुत स्ट्रगल हुआ, हर चीज मैं बोलता नहीं हूँ, बहुत स्ट्रगल हुआ, आज भी होता है बहुत सी बार, अकाउंट खाली हो जाते हैं कभी कभी, क्योंकि जो पैसा आया हमने जो भी कमाया वो तो इन्वेस्ट कर दिया इधर उधर, तो लिक्विड फंड नहीं होता है बहुत सी बार। सो वो रोटेशन फिर घुमाना पड़ता है, right? So that is what is the solution. आप उन्हें सिखाओगे कि आदतें बदलो, कौन सी कौन सी आदतें हैं वो बोलेंगे आप उनको, कैसे बदलते हैं वो आदतें वो बोलेंगे उनको, कि पैसे का मैनेजमेंट करना सीखो, कैसे करेंगे मैनेजमेंट। अभी मेहत्रे सर को ही मालूम नहीं कि मैनेजमेंट कैसे करना है, तो मेहत्रे सर सिखा सिखा सकते हैं कि आगे? तो पहले मेहत्रे सर को ये समझना पड़ेगा कि मैनेजमेंट कैसे करते हैं, then Mhetre sir आगे सिखाएंगे। और ये सारी चीजें जब करोगे तो आपको क्या बेनिफिट्स होगा, क्या बेनिफिट्स होगा? ज्यादा पैसे बचेंगे आपके पास, ज्यादा इन्वेस्टमेंट कर पाओगे इधर उधर, दस साल बाद पाँच साल बाद आपकी जिंदगी और बेहतर होगी। और आप जो आज जॉब कर रहे हो उसका आपको डर नहीं रहेगा अगर कल चला गया वो तो, अगर आप जॉब में हो तो। अभी अगर कभी अगर कोरोना आ गया या ऐसा कुछ सिचुएशन आ गया तो आपके बैंक में पैसे पड़े रहेंगे, है ना। छः महीने का फंड आपके पास कम से कम होना चाहिए, कुछ भी अगर हो जाए। अगर मेरा बिजनेस समझो अभी मैंने हर महीने में दो लाख रुपए इन्वेस्ट करता हूँ ऐड के ऊपर, डेढ़ से दो लाख रुपए। अगर एक आधे महीने में मेरे को कुछ भी बिजनेस नहीं आया तो अगले महीने के दो लाख रुपए तो चाहिए ना मेरे पास, कि नहीं चाहिए? नहीं तो फिर अरे यार मेरे पास दो लाख थे वो तो खत्म हो गए, अभी कैसे इन्वेस्ट करूं मैं? This is what is the funny money management, and if you don't do it it's a funny management. So आपको वो मैनेजमेंट करते आना चाहिए। तो समझा आपको अभी मेहत्रे सर कि पहले आप माइंडसेट के बारे में बात करेंगे, then money क्यों इंपॉर्टेंट है, सॉल्यूशन देंगे उनको मैनेजमेंट का, एंड then benefits. बाकी लोगों को समझा, बाकी लोगों को समझा कि किस तरह से आपको अगर एक प्रोग्राम बनाना है तो उसका कैसे होगा, उस प्रोग्राम को डिजाइन कैसे करेंगे, समझा क्या आपको? PNSD, problem, need, solution and desire. ठीक है, नाउ आखिरी के दस मिनट है हमारे पास जहां पे हम सारे क्वेश्चंस लेंगे, दस मिनट पंद्रह मिनट। चलो एक एक को हम मैं पूछूंगा, और बिंदास कितना भी सिली क्वेश्चन है ना तो पूछ लो, है ना। देखो मैं फिर से एक बार रिपीट कर रहा हूँ, इससे मैं अभी तीन दिन में कम से कम दस पंद्रह बार तो रिपीट करूंगा ये चीज, लेकिन बोर मत होना आप। तो मैं फिर से एक बार रिपीट कर रहा हूँ कि ये तीन दिन जो है ना, इसका जितना हो सके उतना ज्यादा इसका बेनिफिट लो, जितने चाहते हो उतने सवाल पूछो एंड रेलिवेंट सवाल पूछो।
रेलिवेंट, जिसका आंसर आप, अगर मैं आपको करूंगा तो बाकी लोगों को भी फायदा हो उससे। ठीक है, चलो एक एक का अभी करते हैं, शुरुआत करते हैं हम म्हेत्रे सर से। आपको कोई सवाल है सर? Please ask. उसके बाद सागर जी है, उसके बाद विश्वास जी है।
नाही सर
ठीक है, हाँ यस, कोई सवाल है?
नाही सर, सगळं क्लिअर झालं सर, काय अडचण नाही माझं जे होतं ते सर.
अभी आज के लिए कोई सवाल नहीं आपके दिल में? ठीक है, सागर जी आपको कोई सवाल है?
नाही सर.
अ, सध्याला तर नाही माझा काय प्रश्न. देखते हैं जैसे.
काही काही प्रश्न नहीं आज? ओके ओके। विश्वास जी आपका कोई सवाल है?
अ, हा सर अ, थोडा अ, जे प्रॉब्लेम नीड्स आणि solution desire problem needs solution तर डिझायर पण हे लक्षात आलं पण अ, माझी शंका थोडी टेक्निकल होती की हे जे सगळ्यांनी फ्री वेबिनार करणार आहे तर आपल्याला हे नव्वद मिनिट किंवा एक तास वगैरे करायचं म्हणलं तर झूम तर फ्रीमध्ये चाळीस मिनिटच देतं.
हम्म हम्म बरोबर आहे, एक्झॅक्टली
त्याच्यासाठी आपल्याला त्याचं प्रो व्हर्जन परचेस करावं लागेल की अ, दुसरा का?
exactly, good question, good question. ह्या प्रश्नाचं उत्तर सगळं सर्वांसाठी इंपॉर्टेंट है, सबके लिए इंपॉर्टेंट है इस सवाल का जवाब। वो ये है कि दो चीजों की आपको जरूरत पड़ेगी इस तीन दिन के क्लास के बाद। एक तो फेसबुक ऐड के लिए पैसा और दूसरा जूम। जूम का जो प्रो वर्जन है वो पंद्रह सौ चौंतीस रुपये का है महीने का सब्सक्रिप्शन। एंड इम्पॉर्टेंटली आपको अगर जूम पेड लेना है तो उसके लिए क्रेडिट कार्ड होना ही चाहिए। अगर आपके पास नहीं है तो दो दिन है आपके पास, आसपास आपके कोई फ्रेंड्स होंगे, कोई रिलेटिव्स, उनको पूछो। जो जॉब करते हैं उनके पास होता है क्रेडिट कार्ड, जो बिजनेस करते हैं उनके पास भी होता है। ओके, सो उनको पूछो कि क्या आपके पास क्रेडिट कार्ड है, मुझे ऐसा ऐसा काम करना है तो मुझे आपका क्रेडिट कार्ड लगेगा। अभी यहाँ पे मैं एक और एक चीज़ बता देता हूँ आपको, बहुत इंपॉर्टेंट। पहले छः महीने मेरे लाइफ के, जो जब मैंने ये कोर्स शुरू किया तो मेरे पास भी क्रेडिट कार्ड नहीं था। तो मेरा एक बहुत अच्छा दोस्त है जो कि इंजीनियर है अभी, और वो तब कुछ I think Mumbai में था वो तब, और उसका सैलरी था एक लाख डेढ़ लाख के आसपास। तो मुझे हंड्रेड परसेंट पता था कि इसके पास क्रेडिट कार्ड होगा। तो मैंने एक दिन उसको फ़ोन करके पहले तो अच्छे से सेलिंग टेक्निक से अपने को उसको पूरा समझा दिया कि मुझे क्या करना है, और उसको बोला कि I need your help, मुझे तेरी हेल्प चाहिए, मुझे तेरा क्रेडिट कार्ड चाहिए। तो पहले छः महीने मैंने उसके क्रेडिट कार्ड से फेसबुक ऐड किया। मैं ऐड के लिए पैसे लगाता था, फिर जैसे पैसे कमाए उसको दे देता था, लगाता था, दे देता था, लग, ऐसा करता था मैं। तो आपको ऐसे लोग ढूंढने पड़ेंगे, ठीक है। सो ढूंढना पड़ेगा वो आपको, विश्वास जी। तो आपको दो चीजें लगेगी, फेसबुक ऐड के लिए पैसा और जूम का प्रो वर्जन। ओके, और इसमें एक आइडिया दे सकता हूं मैं आपको। चलो अभी इस ग्रुप में जो छह लोग हैं, पांच लोग हैं, आप क्या करो, दो दो लोग मिला के एक जूम ले लो।
अपने अपना बात कर लो, अपना अपना डिसाइड कर लो, साढ़े सात सौ साढ़े सात सौ रुपये खर्चा करो। आप डिसाइड कर लो कि संडे मंडे ट्यूसडे मैं लूँगा भाई, उसके बाद तू लेना, ऐसा डिसाइड कर लो। या सुबह का सेशंस मैं करूँगा, शाम का मैं करूँगा। ये कब तक करना है, लेकिन ये चिंदीगिरी जो है ना, ये कंटिन्यू नहीं करना, ये पहले बोल रहा हूँ मैं, मुझे बहुत गुस्सा आता है ऐसे लोगों का, बहुत ही ज्यादा गुस्सा आता है मुझे। ये कब तक करना है, अगर सच में प्रॉब्लम है तो। जेब में पैसे होने के बाद भी ये ये करना नहीं है, ये बहुत खराब माइंडसेट है, ये बहुत ही खराब। मैंने कभी नहीं किया ये जिंदगी में कि आधा अधूरा कर रहे बाबा चार के साथ कर। मैंने बैच से पैसे उठाए होंगे, बाहर से किसी से उधार लिए होंगे, लेकिन ये धंधे मैंने कभी नहीं किए, क्योंकि ये दिमाग खराब नहीं करना मुझे मेरा। ये खराब ना पूरी जिंदगी खराब है तुम्हारी, ये ध्यान रखना, ठीक है। So if you can pay fifteen hundred rupees so pay it. हाँ, if you can, if you want to help somebody, कि चलो यार मैं तो खुद का पे कर सकता हूँ, लेकिन फॉर एग्जाम्पल ये इंसान है ये नहीं पे कर सकता, तो उसको बोलो कि ठीक है भाई तू पाँच सौ दे दे, चल अपन कर लेंगे साथ में, ये कर सकते हो, ठीक है। क्लियर है विश्वास जी?
हा सर अजून एक प्रश्न असा होता माझा.
हाँ।
माझं ऑलरेडी फेसबुक पेज आहे स्पंदन नॅचरोपॅथीच्या नावानं.
हम्म हम्म
त्या फेसबुकच्या याच्यावरून म्हणजे माझा ॲड अकाउंट मी क्रिएट केले पण कुठली ॲड आजपर्यंत केलेली नाहीये.
हम्म हम्म
त्यासाठी अं, जे प्रॉडक्ट वगैरे होते ॲफिलिएट मार्केटिंगसाठी तर मी करत होतो.
हम्म
अं, त्याचा नीच होता रिलेशनशिप.
हम्म.
तर आता मला जर नवीन ॲड करायची असतील तर मी सेम अकाउंट करू शकतो की मला
सेम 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 सेम, नवीन करायची गरज नाही.
हा ते एक- कारण मा- बरा
सेम पेज सेम अकाउंट वापरू शकता तुम्ही.
हा मॅक्झिमम मला जे पण आतापर्यंत मी शिकलो आहे त्याच्यात अं, प्रत्येकाने असं सांगितलं की वन निच वन अकाउंट.
वन
एक निचसाठी एकच अकाउंट वापरायचं.
असं काही नाही आहे, एका ठिकाणीवरून तुम्ही लावू शकता दोन तीन. हे तुमचे जर का एकदम वेगवेगळ्या निश आहेत तर असते ते.
हा.
समजा तुम्ही एक एकीकडे शिकवताय केक मेकिंग आणि दुसरीकडे शिकवताय तुम्ही काहीतरी दुसरंच, समजा ब्युटी किंवा काही, तर त्या केसमध्ये तुम्ही दोन बिझनेस अकाउंट केले पाहिजे.
नाही मा- माझं ऑलरेडी जे रिलेशनशिप किंवा अं, म्हणजे रिलेशनशिपला सुद्धा how to maintain your relationship using reiki using pranic healing.
हम्म. एकच आहे ना ते टॉपिक तुमचे एकच आहे, कसं आहे त्याच्या खाली ते तुमचे काय आहे आपण त्याला म्हणतो ना, हाँ वो सब टॉपिक सब टॉपिक्स है उसके, बाकी आपका सब्जेक्ट तो एक ही है, ऊपर वाला सब्जेक्ट एक ही है, ठीक है ना, आउटकम एक ही है उसका।
हा. ब्रँचेस आहेत थोडंसं.
क्लियर?
हा, मला फक्त क्रेडिट कार्ड नसल्यामुळं प्रो व्हर्जनचा इश्यू होण्याची शक्यता आहे तरी पण मी दोन दिवसात बघतो कोणाला.
Yes. Find out, find out, that is what is your exam, हीच तुमची परीक्षा आहे, ठीक है, कितना आप रेडी हो चीजों को ढूंढने में।
नाही नाही झूमचा हा इश्यू मला पहिल्यापासून माहिती होता की फोर्टी मिनिट्स फ्री देतं.
हाँ
अं, सुरुवातीला काय लोक करतात की जॉईन अगेन जॉईन अगेन असं करून करतात.
तो
म्हणजे
नहीं नहीं, तसं नहीं करायचं। देखिए आप अगर फेसबुक ऐड लगाते हो, ध्यान से सुनो सब लोग, फेसबुक ऐड लगाई आपने, लोगों को लेके आए व्हाट्सएप में, ठीक है, वो पहली बार आपको मिल रहे हैं, आप उनको पहली बार मिल रहे हो, आपके पास पेड जूम नहीं है, समझो एग्जाम्पल, आपने खर्चा कर दिए पाँच हजार रुपये, कहाँ पे? फेसबुक ऐड के ऊपर। लोग आए, आप उनको सिखाए जा रहे हो, बहुत इंटरेस्ट आ गया उनको, सब आ गया, और अभी आप बोलते हो देखो अभी मीटिंग है ना, एंड होने वाला है, फिर से ज्वाइन करो सब लोग, आधे लोग भाग जाएंगे उसमें से। वो लिंक नहीं टूटनी चाहिए। आज अगर मैं आपको बोलता हर फोर्टी मिनट बार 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 ज्वाइन करो तो ऐसा नहीं होता है। तो बिजनेस करना है ना तो ये बातें थोड़ी ध्यान में रखो और उतना थोड़ा दिमाग को बढ़ा लो, ऊपर थोड़ा बड़ा कर लो, है ना। छोटा रखेंगे ना उसमें तो फिर कुछ नहीं होगा, थोड़ा बड़ा कर लो और खर्चा करना पड़ेगा मुझे, ये ध्यान में रखो, डरो मत वो खर्चा करने से।
आपण आपण सर माझ्या जर माझ्या वेबसाईटला वेबिनारचं जर ऑप्शन असेल तर मला झूम घ्यायची आवश्यकता नाही आहे ना. म- समजा की आता मी system I O system dot I वर काम करतोय, तर तिथं मला मी तिकडून जे परचेस केलेलं आहे, माझं प्रशिक्षण जे आहे त्याच्यात मला वेबिनारचं ऑप्शन
हम्म हम्म हम्म. त्याच्यामध्ये आहे का तुमच्याकडे फॅसिलिटी, तर मग करू शकता त्याच्यामध्ये.
हा, मग त्याच्यासाठी मला झूमची आवश्यकता
आहे नाही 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 आवश्यकता नाही. आता बऱ्याच लोकांकडे ग्राफी आहे, तर ग्राफीमध्ये झूम फ्री है, ग्राफी है बहुत से लोगों के पास, उसमें जूम फ्री है, तो वो यूज कर सकते हो आप, जरूरत नहीं आपको एक्स्ट्रा लेने की।
हा, म्हणजे मला फक्त लोकांना फेस टू फेस करायचंय, ते कुठल्या मीटिंग करतोय, झूम ना करतोय, गुगल मीट ना करतोय.
दैट डजेंट मैटर, आप गूगल मीट से भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। But Google Meet, why I am not suggesting Google Meet, because so many people are not aware about Google Meet और बहुत से लोगों को वो नहीं समझता है। लेकिन अगर आपको लगता है कि आप कर लोगे तो बिल्कुल करो, हंड्रेड परसेंट करो,
हा, आता ते एक टीम्स म्हणून पण आले, ते पण लॉंग लास्टिंग चालतं, म्हणजे त्याला टाइम लिमिटेशन नाही आहे आणि
ठीक है। नाही नाही, तुम्हाला काय माहीत आहे हे महत्वाचं नाही आहे, महत्वाचं हे आहे की तुमच्याकडे येणारे जे लोक आहे त्यांना काय माहीत आहे.
हा, त्यांना
आपको पता है दस सॉफ्टवेयर, अरे जो आपके पास आ रहे हैं उनको थोड़ी पता है ना, उनको तो सिर्फ जूम ही पता है या गूगल मीट पता है। That is the problem. आप उन्हें बोलेंगे कि ये X Y Z software download करो, वो बोलेंगे सर कैसे करेंगे, फिर शुरुआत वहीं से हो जाएंगी, आधे लोग उधर ही ड्रॉप हो जाएंगे आपके। अरे छोड़ो यार, कौन करते बैठेगा।
लॉकडाऊन मध्ये
एक तो वो फ्री प्रोग्राम होता है, इसलिए लोग सीरियस नहीं रहते। आपने देखा होगा कि वेबिनार में हमने इतना पैसा खर्च करने के बाद बारह चौदह पंद्रह सत्रह अठारह बीस लोग पच्चीस लोग आते हैं। तो समझो इसको जरा, है ना।
हा नाही लॉक- लॉकडाऊनला शाळा ऑनलाईन झाल्यापासून मॅक्झिमम सगळ्या
हाँ, वो अलग था, वो टाइम अलग था, लॉकडाउन वाला टाइम अलग था।
नाही, सगळ्यांच्या मोबाईलमध्ये झूमच जास्त आहे, त्यामुळं.
हाँ हाँ, जूम ज्यादा है, जूम ज्यादा है, right. Yes Aniket ji, any questions you have?
नहीं, कोई क्वेश्चन नहीं? Okay, Meera madam, do you have any questions?
Sir अ, मला क्वेश्चन नाही आहे, म्हणजे ऍक्च्युली तुम्ही जो प्रश्न विचारला ना तेव्हाच मला लक्षात आलं की मला एफएक्यूज तयार करायचे आहेत, तर अ, मग मी ते प्रिपेअर करते.
ठीक है, यस, ओके। अभी एक और चीज समझो, समझो ऐसा हो सकता है कि आपके मन में बहुत सारे क्वेश्चंस हो अभी भी, या फिर ये सेशन खत्म होने के बाद शुरू हो जाए क्वेश्चन आना। Kindly put all the questions on your group, I am ready to answer you. Okay, number two, आपका जो आज का लिंक है वही लिंक अगले तीन दिन के लिए रहेगा। भले ही वो ग्रुप में डालेगी मेरे टीम मेंबर जो है वो कोमल, वो डालती रहेगी ग्रुप में, बट आपका मीटिंग लिंक वही रहने वाला है, ये ध्यान रखना, ठीक है। ओके, क्लियर। अभी एक वर्ड में मुझे बता दो कि आज का सेशन जो भी रहा दो सवा दो घंटे का, वो कैसा लगा आपको? कितने लोगों को ऐसा लग रहा है कि यार अगर ढंग से करेंगे तो ये पॉसिबल है, बहुत डिफिकल्ट नहीं है? How many people are feeling कि ढंग से करेंगे तो पॉसिबल है? And how was today's session? Type in the chat box. Truly है ना, अगर आज भी आपको ऐसा लग रहा है कि डाउट थोड़ा सा, तो do not time, type, no problem, कल या परसों टाइप कर देना, ठीक है। ओके, ठीक है, thank you so much everybody. तो आज यहाँ पे हम रुकेंगे, कल शाम आठ बजे हम मिलने वाले हैं। आठ से ग्यारह हम साथ रहेंगे, एक ब्रेक लेंगे, एक या दो ब्रेक लेंगे, दो दो तीन तीन चार चार मिनट का ब्रेक लेंगे, उसमें आप फ्रेश हो सकते हो जो भी है, और खाना खा के बैठना या तो फिर ग्यारह के बाद खाना, ठीक है ना। ऐसा मत, बिल्कुल बिल्कुल मत करना ऐसा कि इधर सेशन चालू है और हम इधर वीडियो ऑफ करके खाना खा रहे हैं, ये बिल्कुल भी मत करना। क्यों बोलता हूँ मैं? क्योंकि आपका कंसंट्रेशन कम हो जाएगा, ठीक है। गुड गुड विश्वास जी, thank you, ठीक है, thank you, thank you everybody. चलो, सो हम मिलेंगे कल शाम को आठ बजे, जहाँ पे हम बात करेंगे फेसबुक ऐड का। देखो अभी कल क्या सीखने वाले हैं वो भी बोल देता हूँ और होमवर्क बोल देता हूँ एक बार। कल हम, just a minute, let me just open, किधर गए, हाँ, सो कल हम सीखेंगे फेसबुक का ऐड कैसे करते हैं, ठीक है, उसके लिए क्या-क्या ज़रूरत होती है, ठीक है, फेसबुक का ऐड कॉपी कैसे लिखते हैं वो सीखेंगे, पहले 25 लीड कैसे आएँगे वो सीखेंगे, प्रेजेंटेशन मास्टरी सीखेंगे और सेल्स सीखेंगे। सेल्स का थोड़ा बहुत मैंने आज बताया पीएनएसडी, लेकिन फिर से मैं बताऊंगा कल। अभी आपको क्या-क्या करना है ये भी इंपॉर्टेंट है कि आपका पेज रेडी होना चाहिए फेसबुक का, तो उसका एक वीडियो दूंगा आज रात को मैं आपको। वो वीडियो देख के जिनके पेज नहीं है उन्होंने पेज बनाना है। फिर से दोहरा रहा हूँ, मैं पेज बनाना नहीं सिखाऊंगा, क्योंकि पेज बनाना सिखाने बैठूंगा तो टाइम पास हो जाएगा आपका, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। सो मैं सीधा फेसबुक का ऐड शुरू करूंगा कल, ठीक है। फिर 25 लीड कैसे आएंगे, ऐड कॉपी कैसे लिखेंगे, presentation mastery and sales and closing, ये हम कल सीखेंगे। फिर आज का होमवर्क क्या है आपको? आज का होमवर्क ये है आपको कि आपको एक वीडियो बनाना है खुद का, जिसमें आप क्या बोलेंगे, ई टी आर बोलेंगे। क्या बोलेंगे? E T R. नमस्ते, माझं नाव हे X Y Z, E T R सांगितलं ना, वो बनाएंगे आप अभी। पहले आप ई टी आर लिखेंगे, फिर आप ई टी आर बोलेंगे वीडियो में। जैसे भी हो आपका फूटा टूटा कैसे भी वीडियो चलेगा मुझे, ऐसा मोबाइल को पकड़ो और ऐसे बात करो। नमस्ते, मेरा नाम है Sagar Garve और मैं एक डिजिटल कोच हूँ और मैं कोचेस और कंसल्टेंट को हेल्प करता हूँ उनका बिजनेस बढ़ाने में by using my boot camp method. अगर आप भी इसमें इंटरेस्टेड हो तो नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करो और मेरे साथ जुड़ो। ऐसा कुछ तो बात करेंगे आप, ठीक है। सो ऐसा एक डेढ़ मिनट का वीडियो बनाना है आज के आज या फिर कल का सेशन शुरू होने के पहले, और ग्रुप में डालना है। ये हो गया आपका number one homework. Number two homework, अगर आपका फेसबुक पेज नहीं है तो मैं एक पेज बनाने का वीडियो दूंगा अभी थोड़ी देर से, वो देखना है और पेज बनाना है। दो हो गए होमवर्क। नंबर तीन, जिन्होंने कुछ मिस किया होगा आज के इसमें, एक बार जो आपने लिखा उसको फिर से पढ़ो और खुद का एक टॉपिक डिसाइड करो कि सर मुझे इस पे ही करना है, ठीक है। सो ये तीन होमवर्क आपको करने हैं। Thank you so much everybody, have a good night, take care and bye bye. हम कल मिलेंगे ठीक आठ बजे। Thank you so much. चलो।